अगर आप Amazon पे एक सक्सेसफुल सेलर बनना चाहते हैं तो आपको यूट्यूब पे काफ़ी सारी वीडियोस मिल जाएंगी जिससे आप सीख सकते हैं Amazon के बारे में। बट आज मैं एक ऐसे special guest को बुलाना चाहूँगा अपने चैनल पे जो कि ना ही सिर्फ Amazon की नॉलेज रखते हैं बल्कि Amazon से रिलेटेड एजेंसी भी चलाते हैं जिसमें कई सारे सेलर्स के साथ वो कनेक्टेड हैं एंड उनको ग्रो करा चुके हैं एंड आगे भी ग्रो करा रहे हैं। तो मैं इंट्रोड्यूस करना चाहूँगा Regro Media के फाउंडर को जिनका नाम है Sammy Akhtar. Hi Sammy Akhtar, I am welcome you to my channel. And अभी आपसे मैं सुनना चाहूँगा सारी Amazon की नॉलेज एंड इससे पहले आप अपने बारे में इंट्रोडक्शन भी देना प्लीज़।
जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया मिस्टर शिवम मुझे आज बुलाने के लिए। तो आज का Amazon ads का वर्कशॉप के लिए मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, क्योंकि मेरे ख्याल से बहुत सारे ऑडियंस, बहुत सारे लोग ये जानना चाह रहे थे कि Amazon ads A to Z पूरा एक ट्रेनिंग बनाइए जिसमें एक दो घंटे का पूरा ट्रेनिंग हो।
हम्म।
Amazon ads क्या है, कौन Amazon ads use करते हैं, Amazon ads कैसे क्रिएट कर सकते हैं, organic sales क्या होता है, organic sales कैसे ग्रो होता है। Amazon ad, अभी हम लोग ये वर्कशॉप में देखेंगे Amazon ads क्या होता है, कैसे आप Amazon ads सीख सकते हैं, कितने तरीके का Amazon ads हैं।
हम्म।
हम लोग यहाँ तक कि लाइव प्रैक्टिकल डैशबोर्ड में जाएंगे, Amazon ads का डैशबोर्ड कैसे दिखता है, उसमें जाके लाइव कुछ एड्स भी क्रिएट करेंगे ताकि आप लोगों को आइडिया हो कि जब आप जाके क्रिएट करें और आप एकदम बिगिनर हो या एडवांस सेलर हो तो आप कैसे कर सके। तो इसलिए मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ और पूरा शेयर करूंगा और आप लोग कमेंट में ये बिल्कुल बताइए कि आपका कोई भी क्वेश्चन है तो हम लोग बिल्कुल उसका आंसर करेंगे। तो आज का वर्कशॉप हम लोग Amazon ads के ऊपर कवर करेंगे। तो पहला तो what is Amazon ads, ठीक है, जो आपने क्वेश्चन पूछा है। तो देखिए, Amazon India में जो लास्ट ईयर का डेटा मिला था उसमें अराउंड 295 मिलियन यूजर्स हैं Amazon India में। तो वहाँ पे कोई भी ब्रांड हुआ जो कंज्यूमर को अपना प्रोडक्ट बेचना चाहते हैं Amazon के अंदर, वो क्या करते हैं, 295 मिलियन कस्टमर्स है, सबका कस्टमर्स अलग-अलग होता है, तो उनका टारगेटेड कस्टमर के सामने उनका प्रोडक्ट्स ताकि पहुंच सके, ताकि कस्टमर जान सके कि उनका प्रोडक्ट कैसा है, विजिबिलिटी मिल सके, तो वो एड रन करते हैं। तो वहां पे हम अगर हम लोग बात करते हैं, यहाँ पे अगर आप देख सकते हैं एड्स किस तरीके का जनरली दिखता है, ठीक है। आप अगर Amazon पे जाएंगे, जो आपके लेफ्ट हैंड साइड में आप देख पा रहे हैं, ये है स्पॉन्सर्ड प्रोडक्ट एड। इसको हम लोग बोलते हैं कैमोफ्लेज लिस्टिंग। क्यों? क्योंकि यहाँ पे अगर आप कोई भी कीवर्ड सर्च करते हैं, सोचिए वाटर बॉटल, आपने सर्च किया, आपको बहुत सारा लिस्टिंग दिखेगा। लेकिन आप अगर कोई न्यू बिगिनर है या फिर कस्टमर है, आपको पता नहीं चलेगा कि कौन सा एड है, कौन सा ऑर्गेनिक लिस्टिंग है। आपको सिर्फ एक चीज है जिससे पता चलेगा, क्योंकि इमेज के नीचे स्पॉन्सर्ड लिखा हुआ आता है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे फर्स्ट ये है स्पॉन्सर्ड एड्स, दूसरा यहाँ पे हम लोग अगर देखेंगे ये है हेडलाइन सर्च एड्स। तो ये डिफरेंट टाइप ऑफ एड्स है, जैसे जैसे हम लोग धीरे धीरे अंदर जाएंगे और हम लोग सीखेंगे इसमें।
तो यहाँ पे भी देखिए, यहाँ पे जो एक ब्रांड रन कर रहा है जैक एंड जिल, यहाँ पे देखिए बेबी केयर, कस्टमर ने सर्च किया बेबी केयर, उसके बाद ये वाला ऐड आया। ये हेडलाइन सर्च ऐड है, ये जनरली थोड़ा एक्सपेंसिव साइज ऑफ ऐड है, मतलब ब्रांडिंग के लिए ज़्यादा फोकस होता है। और आपको पता होगा अगर कहीं पे भी, चाहे वो शॉपिंग मॉल हो वगैरह वगैरह, वहाँ पे भी अगर कुछ प्रीमियम स्पॉट है, प्रीमियम स्पेस है, उसके लिए वो दुकान को भी पैसा ज़्यादा देना पड़ता है। तो ये देखिए क्योंकि एकदम ऊपर आता है टॉप ऑफ द सर्च, तो इसके लिए भी ब्रांड को थोड़ा ज़्यादा प्रीमियम पे करना पड़ता है। तो ये है एक ऐड हुआ। दूसरा देखिए ये है कस्टमर ने सर्च किया इंस्टेंट पॉट, उसके बाद ये आया उनका रिजल्ट। यहाँ पे भी देखिए ये भी है हेडलाइन सर्च ऐड का एग्जाम्पल। तो अभी Amazon ads कौन यूज करता है? तो Amazon ads कोई भी ब्रांड या कोई भी ब्रांड जो Amazon में सेल करता है, चाहे वो मामा अर्थ हुआ, चाहे वो एप्पल हुआ, चाहे वो एल जी, सैमसंग, बड़े-बड़े अप्लायंसेस, छोटा appliances, mobile, skin care product, हर एक चीज जो कस्टमर को बेचना है वो एड रन करते हैं, ठीक है। क्यों क्यों रन करते हैं? अगर आप देखेंगे, अगर आपका जो ऑडियंस है, अगर आपको थोड़ा भी गूगल एड्स, मेटा एड्स, क्योंकि आप इंस्टाग्राम में स्क्रॉल करते हैं आपको ऐड दिखता है ना, गूगल में देखते हैं गूगल में ऐड दिखता है, यूट्यूब में ऐड दिखता है, जो गूगल का पार्ट है, वहां पे जो एड ब्रांड्स रन करते हैं उसमें जो कन्वर्जन आता है, कन्वर्जन मतलब जो परचेज होता है, सोचिए 100 लोग आपका ऐड देख रहे हैं, उसमें से उसमें से सोचिए दस लोग आपके लिस्टिंग के अंदर गए, दस लोग में से सिर्फ एक लोगों ने परचेज किया, एक आदमी ने परचेज किया, मतलब आपका कन्वर्जन रेट हुआ दस परसेंट। तो ये देखा गया है कि Amazon में जो कन्वर्जन रेट होता है वो बहुत ज्यादा होता है मेटा एड्स, गूगल एड्स से। क्यों? क्योंकि Amazon ads में हम लोग ऐसे टाइम पास करने के लिए Amazon के अंदर नहीं जाते, हम लोग अगर कुछ खरीदना है तभी हम लोग जाते हैं। तो इसीलिए कस्टमर का बाइंग इंटेंट वहां पे बहुत ज्यादा होता है और इसीलिए वहां पे परचेस का रेट भी बहुत ज्यादा होता है। अभी यहाँ पे ना आपने मुझे ये पूछा कि Amazon ads क्या होता है, लेकिन एक क्वेश्चन आता है ना जब भी हम लोग, हाँ बिल्कुल, जब भी हम लोग Amazon ads का बात करते हैं ना, तो ये क्वेश्चन आता है कि आपने एड्स का बात किया, organic sales भी आता है उसके साथ, राइट? तो हम लोग क्या सिर्फ ऑर्गेनिक सेल नहीं लेके आ सकते, एड्स बिल्कुल यूज ना करें? तो यहाँ पे ना एक चीज आता है, मैं एक एग्जाम, हाँ जी बताएं। जी, तो ये ना हर एक सेलर चाहता है, चाहे वो बड़ा हो छोटा हो, हर एक सेलर ये सेम चाहता है। यहाँ पे ना मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा एक स्टोरी सुना के, मैं जहाँ कहीं भी जाता हूँ ये स्टोरी सुनाता हूँ क्योंकि ये बहुत अच्छा स्टोरी है और इस इसके साथ बहुत अच्छा जाता है। तो आपको पता होगा शायद दो साल पहले यहाँ पे मैं जहाँ पे रहता हूँ कोलकाता में, एक बहुत भयंकर तूफान आया था। तूफान का नाम था अम्फान। और मैं जहाँ पे रहता हूँ ना, ये आपका जो अपार्टमेंट है ये ट्वेल्थ फ्लोर पे है, मैं जहाँ पे रहता हूँ। और मेरा जो हॉल है और बालकनी है उसको सेपरेट करता है स्लाइडिंग डोर आता है ना ग्लास का, जो आपका फाइबर ग्लास का, वो स्लाइडिंग डोर आता है।
तो जैसे मैं तीन स्लाइडिंग डोर है, अगर आप पुश करेंगे तीनों स्लाइडिंग डोर एक के ऊपर एक आ जाता है और आपको एक बड़ा ओपनिंग हो जाता है जिससे आप बालकनी के अंदर जा सकते हैं। तो जिस दिन तूफान आने वाला था, मैं बालकनी में खड़ा हूँ और तूफान आना स्टार्ट हुआ, मैं देख रहा हूँ नीचे, नीचे तीन चार ऐसे पेड़ है, लंबे लंबे पचास साठ फीट लंबे लंबे पेड़ है, ठीक है। और मैं देख रहा हूँ जैसे तूफान पूरा अपना हाई स्पीड पिक किया, उस तीन पेड़ में से दो पेड़ पूरे जमीन से पटक के गिर गया और उसका जड़ पूरा मट्टी से बाहर आ गया। और वहीं पे मैं देख रहा हूँ एक, एक और पेड़ है जो एकदम स्टिल खड़ा हुआ है, जितना भी जोर का हवा चल रहा है उसको कोई इफेक्ट ही नहीं कर पा रहा है। अभी ऑडियंस को मेरा ये क्वेश्चन है कि क्या ऐसा रीजन होगा कि दो पेड़ वहीं पे ऐसे गिर गया और पूरा रूट्स बाहर आ गया, वहां पे एक पेड़ ऐसे जमीन पे एकदम स्ट्रांगली खड़ा है। उसका एक ही रीजन हो सकता है कि जो पेड़ खड़ा है उसका हजारों जड़, हजारों रूट्स उसको पकड़ के रखा है, है ना। तो ये सेम होता है ना, एक पेड़ को आप Amazon प्रोडक्ट से कंपेयर कर सकते हैं, क्योंकि एक पेड़ में जैसे हजारों रूट्स, हजारों जड़ उसको पकड़ के रखता है, एक Amazon प्रोडक्ट को हजारों कीवर्ड्स उसको पकड़ के रखता है। एक Amazon प्रोडक्ट को हजारों कीवर्ड्स के लिए इंडेक्स होना पड़ता है, तब जाके वो Amazon मार्केट प्लेस पे स्ट्रांग बनता है। और जब वो स्ट्रांग होगा तभी उसको ऑर्गेनिक ऑर्डर्स बहुत बहुत ज्यादा आएगा। अभी ये क्वेश्चन जगता है कि इंडेक्सिंग क्या है, है ना। तो कोई भी कीवर्ड सोचिए, हाँ वाटर बॉटल, आप अगर वाटर बॉटल सर्च करते हैं और आपका जो प्रोडक्ट है वो कहीं पे भी आ रहा होगा, चाहे फर्स्ट पेज सेकंड पेज, मतलब वो इंडेक्स कर रहा है। वहां पे दूसरा चीज आता है रैंकिंग। रैंकिंग मतलब बेसिकली आप बता रहे हैं कि वो कौन सा पोजीशन पे है, third position, fourth position, fifth position, ठीक है। तो एक प्रोडक्ट अगर हजारों कीवर्ड्स के लिए इंडेक्स करेगा वो बहुत टाइम लेता है, ठीक है। आप आज प्रोडक्ट लिस्ट करते हैं, वहां तक पहुंचने के लिए ना बहुत टाइम लगता है। तो उसको हम लोग क्या कर सकते हैं, फास्ट फॉरवर्ड कर सकते हैं थोड़ा बहुत। और उसको फास्ट फॉरवर्ड कैसे कर सकते हैं, उसको फास्ट फॉरवर्ड करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, एड्स रन करते हैं, ठीक है। और एड्स क्या करता है, आपका ऑर्गेनिक सेल्स को भी इन्फ्लुएंस करता है, क्योंकि ये जो हजारों कीवर्ड्स है इसके लिए अपना लिस्टिंग को इंडेक्स करने के लिए मदद करता है। आप ना इस तरीके से समझ सकते हैं, समझ सकते हैं कि सोचिए आप साइकिल चला रहे हैं, जैसे आप इमेज देख पा रहे हैं ना, ये कार्टून जैसे साइकिल चला रहे हैं, सोचिए आप भी साइकिल चला रहे हैं और साइकिल चलाते चलाते आप एक स्पीड तक पहुंच गए, आप पैडल कर रहे हैं और थर्टी किलोमीटर पर आवर तक पहुंच गए और आप स्पीड में जा रहे हैं, तो आपने डिसाइड किया मैं पैडल करना बंद करता हूँ, थोड़ा देर के लिए रेस्ट लेता हूँ। आपका पैडल करना बंद है, लेकिन आप देख रहे हैं साइकिल फिर भी मूव कर रहा है आगे की तरफ, क्योंकि आपने मोमेंटम ऑलरेडी बिल्ड कर चुके हैं। तो वो सेम चीज होता है एड्स के साथ। एड्स क्या करता है, आपका मोमेंटम बिल्ड करता है सेल्स का, जिससे आपका ऑर्गेनिक रैंक होना स्टार्ट करता है और वो फास्ट फॉरवर्ड करता है उतने हजारों कीवर्ड्स को रैंक होने के लिए।
तो हम लोग जैसे बात करते हैं ना एड्स का, तो जनरली क्या होता है ना Amazon में, अगर हम लोग Amazon इंडिया का बात करिए, कोई भी Amazon मार्केट प्लेस का बात करें, तीनों तरीके का एड्स होता है। एक हुआ स्पॉन्सर्ड प्रोडक्ट्स, दूसरा स्पॉन्सर्ड ब्रांड्स, तीसरा हुआ स्पॉन्सर्ड डिस्प्ले। अभी यहाँ पे ना जी, यहाँ पे ना ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, क्योंकि यहाँ पे आप एक चीज मैं बताऊँगा, ये स्पॉन्सर्ड प्रोडक्ट जो है ना, ये मैक्सिमम ब्रांड्स अपना 80% बजट स्पॉन्सर्ड प्रोडक्ट्स के ऊपर लगाते हैं और बाकी जो 20% बचता है वो डिवाइड करता है ब्रांड्स और डिस्प्ले में। अभी स्पॉन्सर्ड प्रोडक्ट्स, स्पॉन्सर्ड प्रोडक्ट्स ज्यादातर ना आ, सबसे पहले एड टाइप है जो Amazon ने लॉन्च किया, जहाँ पे कीवर्ड टारगेटिंग है, प्रोडक्ट टारगेटिंग है, बेसिक सेट सेटअप है। जहाँ पे स्पॉन्सर्ड ब्रांड्स मतलब आप समझ रहे हैं ब्रांडिंग के ऊपर फोकस करते हैं, आप वीडियो एड रन कर सकते हैं, हेडलाइन सर्च एड रन कर सकते हैं, बैनर एड रन कर सकते हैं, कुछ कुछ। वहाँ पे हम लोग डिस्प्ले का बात करें, डिस्प्ले में आपको और भी अपॉर्चुनिटी आ जाता है, जहाँ पे आप रीटारगेटिंग कर सकते हैं। कोई कस्टमर ने आपका प्रोडक्ट लिस्टिंग के अंदर गए हैं लेकिन परचेज नहीं किया है, तो उसको आप रिटारगेट कर सकते हैं। सोचिए आप कोलगेट बेचते हैं, कोलगेट क्या होता है, दस दिन में खत्म हो जाता है, ठीक है। आप बहुत ज्यादा पेस्ट यूज करते हैं दांत साफ करने के लिए और आपका पेस्ट खत्म हो जाता है दस दिन में, तो दस दिन बाद आपको फिर से चाहिए। तो कोलगेट क्या करता है, कोलगेट आपके ऊपर रिटारगेटिंग एड रन करता है कि जो कस्टमर ने मेरा प्रोडक्ट लास्ट सात दिन में परचेज किया उसको ऐड दिखाओ, ताकि उसके सामने मेरा ऐड जाए और उसका अगर खत्म होने वाला है उसको याद आ जाए, ठीक है। तो ये सब एड्स स्पॉन्सर डिस्प्ले में है। हम लोग एक एक ऐड के अंदर भी जाएँगे और देखेंगे क्या क्या मिलता है ऐड के अंदर, ताकि आप लोग और डिटेल में सीख सके। मैं एक बार दिखाता हूं आपको कैसे दिखता है, ठीक है। ये अगर आप देखेंगे एक डैशबोर्ड है, हम लोग इसके अंदर जाएंगे क्रिएट कैंपेन में। यहाँ पे देखिए ये है स्पॉन्सर्ड प्रोडक्ट्स, इस तरीके का होता है स्पॉन्सर्ड ब्रांड्स, ये है स्पॉन्सर्ड डिस्प्ले। तो इस तरीके का जनरली दिखता है आपका, जैसे आप अपना डैशबोर्ड में जाते हैं, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग। जनरली स्पॉन्सर्ड प्रोडक्ट्स जो होता है, ठीक है, फर्स्ट जो मैक्सिमम ब्रांड्स 80% बजट अपना स्पॉन्सर्ड प्रोडक्ट्स में लगाते हैं, है ना। तो इसके बारे में हम लोग थोड़ा जान लेते हैं कि स्पॉन्सर्ड प्रोडक्ट्स जो है ना, इसके अंदर हम लोग अभी डैशबोर्ड में भी जाएंगे और देखेंगे एक बार, ताकि आप लोगों को और अच्छे से समझ में आ जाए। स्पॉन्सर्ड प्रोडक्ट्स में दो तरीके का टारगेटिंग आता है, ठीक है। फर्स्ट हो ऑटोमेटिक टारगेटिंग, जहां पे आपको कुछ करने का जरूरत नहीं है, आप सिर्फ सेट करेंगे मुझे इतना बजट देना है और Amazon को बोल देंगे ये मेरा प्रोडक्ट है, इसको एडवर्टाइज करो, अपने हिसाब से एडवर्टाइज करो, मुझे कुछ देखना नहीं है, मेरा सिर्फ ये बजट है, ठीक है। बाकी Amazon ढूंढता है कौन सा कीवर्ड में आपका प्रोडक्ट एड शो करना है, कोई कौन सा कीवर्ड सर्च करता है तब शो करना है, या किसी प्रोडक्ट लिस्टिंग के अंदर एड शो करना है, वो Amazon खुद डिसाइड करता है।
दूसरा आता है मैनुअल टारगेटिंग। मैनुअल टारगेटिंग इसका नाम से ही आपको पता चल रहा होगा। मैनुअल टारगेटिंग मतलब यहाँ पे आप मैनुअली सब कुछ कर सकते हैं। मैनुअली सब कुछ कर सकते हैं मतलब इसके अंदर भी दो तरीके का चीज आता है। एक हुआ आपका कीवर्ड टारगेटिंग, मतलब आप मैनुअली Amazon को बोलते हैं कि ये ये कीवर्ड है जिसके लिए मैं चाहता हूं आप मेरा एड शो करें। और प्रोडक्ट टारगेटिंग में क्या है, आप Amazon को बोल देते हैं ये देखिए ये मेरा कंपटीटर्स है, ये पांच मेरा कंपटीटर्स है, उनके प्रोडक्ट लिस्टिंग में जो भी कस्टमर आए उनको मेरा एड शो करे, ठीक है। तो एक बार हम लोग क्या करते हैं, एड्स के डैशबोर्ड में जाते हैं और एक बार देखते हैं कि ये अंदर से कैसा दिखता है ना। तो हम लोग स्पॉन्सर्ड प्रोडक्ट्स जैसे है इसके अंदर जाएंगे तो देखिए ये कैसे आता है। यहाँ पे एड ग्रुप का नेम देना पड़ता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे प्रोडक्ट आप सिलेक्ट कर सकते हैं। हम लोग एक प्रोडक्ट सिलेक्ट कर लेते हैं कुछ भी। ये वो प्रोडक्ट है जिसको आप एज अ एड शो करेंगे, ठीक है। अभी यहाँ पे देखिए जो हम लोग बात करें टारगेटिंग, टारगेटिंग दो तरीके का होता है, ऑटोमेटिक टारगेटिंग, मैनुअल टारगेटिंग। जब आप ऑटोमेटिक टारगेटिंग सेट करते हैं, देखिए यहाँ पे कुछ भी सेट करने का ऑप्शन नहीं है। आपको Amazon से बोलते हैं कितना बिड रखना चाहते हैं, ठीक है। वहां पे आप बिड सेट कर सकते हैं जो भी, हाँ सब ऑटोमेटिक हो जाता है। आप यहाँ पे बिड भी सेट कर सकते हैं कि मुझे इतना बिड नहीं करना है, मुझे कम बिड करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप नेगेटिव टारगेट कर सकते हैं, मतलब अगर आप चाहते हैं कि कोई ऐसा कीवर्ड है जिसके ऊपर आपका एड शो ना हो, जैसे सोचिए आप सेल करते हैं वाटर बॉटल और कस्टमर सर्च करते हैं वाटर केटल, तो आप वहां पे क्या कर सकते हैं, केटल को नेगेटिव में डाल सकते हैं यहाँ पे, तब आपका एड उस तरीके का कीवर्ड में शो नहीं होगा। लेकिन यहाँ पे मेन चीज हो जाता है, देखिए यहाँ पे कुछ नहीं है और, ठीक है, यहाँ पे कुछ नहीं है और यहाँ पे आपका बिडिंग स्ट्रैटेजी है। बिडिंग स्ट्रैटेजी मतलब जो हम लोगों ने बिड सेट किया है, यहाँ पे ऑप्शन है dynamic bid up and down. Up and down मतलब क्या होता है, जब ज्यादा सेल आने वाला होगा तो Amazon आपका बिड को इंक्रीज कर देगा खुद से ही, जब सेल नहीं आने वाला होगा Amazon खुद से ही बिड को लेस कर देगा। डायनामिक बिड डाउन ओनली मतलब, डाउन ओनली मतलब ये बिड को लेस करेगा जब सेल नहीं आने वाला है, ठीक है, ये इंक्रीज नहीं करेगा। फिक्स्ड, फिक्स्ड बिड मतलब यहाँ पे कुछ भी नहीं होगा, जो आपने बिड सेट किया है उसी के ऊपर चार्ज होगा, ठीक है। और यहाँ पे कुछ नहीं आता, यहाँ पे आप डेली बजट सेट कर सकते हैं और पोर्टफोलियो, और यहाँ पे कैंपेन है। पोर्टफोलियो मतलब सोचिए एक प्रोडक्ट है आपका वाटर बॉटल, उसके लिए आपने पांच कैंपेन क्रिएट किया, उस पांच कैंपेन को आप एक ग्रुप में डाल सकते हैं और वो ग्रुप हुआ पोर्टफोलियो। तो ग्रुप को Amazon या Amazon ग्रुप को पोर्टफोलियो बोलते हैं। लेकिन मेन चीज यहाँ पे आता है जब हम लोग जाके चेंज करते हैं ये वाला मैनुअल।
जैसे देखिए, जैसे हम लोगों ने मैनुअल चीज चूज किया, यहाँ पे Amazon ने बता दिया और दो ऑप्शन है जो आप सिलेक्ट कर सकते हैं, कि आप कीवर्ड टारगेटिंग कर सकते हैं या प्रोडक्ट टारगेटिंग कर सकते हैं। और जैसे हम लोग कीवर्ड टारगेटिंग में गए, यहाँ पे देखिए मल्टीपल कीवर्ड्स आप ऐड कर सकते हैं, आप खुद भी लिस्ट डाल सकते हैं ऐड करने का, ठीक है। सोचिए हम लोग कीवर्ड डालेंगे वाटर बॉटल, ठीक है। अभी एक चीज यहाँ पे है, जब आप कीवर्ड डालने जाते हैं ना, Amazon आपसे पूछता है ओके आपने तो कीवर्ड तो डाल दिया है, लेकिन वो कौन सा मैच टाइप पे आप शो करना चाहते हैं, exact match, broad match, phrase match. अभी हम लोग स्क्रीन में जाके देखेंगे ये मैच टाइप क्या है, कब आपको कौन सा यूज करना चाहिए ना। तो यहाँ पे सिंपली सोचिए हम लोग एग्जैक्ट मैच सेलेक्ट करते हैं और इस वाटर बॉटल को ऐड कर देते हैं, ठीक है। अब देखिए वाटर बॉटल ऐड हो गया। हम लोग लॉन्च, जी हम लोग अभी स्क्रीन में जाएंगे और पूरा एक एक मैच टाइप को देखेंगे एग्जाम्पल के साथ कि किसका क्या डिफरेंस है, आ, कौन सा कब यूज करना चाहिए, वो सब। और यहाँ पे आप लॉन्च कैंपेन कर देंगे। दूसरा चीज है यहाँ पे प्रोडक्ट टारगेटिंग। प्रोडक्ट टारगेटिंग जैसे हम लोगों ने बताया, यहाँ पे आप कैटेगरी चूज कर सकते हैं, ठीक है। जो कैटेगरी का प्रोडक्ट्स है उसके प्रोडक्ट लिस्टिंग में आपका एड शो करेगा, या फिर आप इंडिविजुअल प्रोडक्ट सिलेक्ट कर सकते हैं जहाँ पे एंटर लिस्ट कर सकते हैं। मतलब आप यहाँ पे दूसरे प्रोडक्ट का ए साइन देंगे। ए साइन जो है हर एक प्रोडक्ट को ए साइन दिया जाता है, जो यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है। वो ए साइन जैसे आप यहाँ पे डालेंगे, वो प्रोडक्ट का लिस्टिंग के ऊपर आपका एड शो होगा। आप यहाँ पे टारगेट कर देंगे और लॉन्च कैंपेन कर देंगे। ये बेसिक सेटअप है आपका स्पॉन्सर प्रोडक्ट्स का, ठीक है। तो ये बेसिक सेटअप था। अभी हम लोगों ने देखा एक चीज, हाँ, कीवर्ड टारगेटिंग जो हम लोगों ने देखा, जैसे हम लोगों ने कीवर्ड वहां पे डाला है, Amazon आपसे पूछ रहा था कि क्या आप एग्जैक्ट मैच रन करना चाहते हैं, ब्रॉड मैच रन करना चाहते हैं, फ्रेज मैच रन करना चाहते हैं ना। तो ये है तीन चीज, exact, broad and phrase. Keyword targeting का तीन टाइप्स का होता है, एग्जैक्ट, ब्रॉड एंड फ्रेज। अभी Amazon ने एक रिसेंट लॉन्च किया ब्रॉड मॉडिफायर, जो ब्रॉड का ही एक पार्ट है, ठीक है। अभी हम लोग देखेंगे कुछ एग्जाम्पल के साथ, ठीक है। सोचिए जब आप एड रन करने जा रहे हैं, आपने कीवर्ड डाला किड शूज, ठीक है, कीवर्ड में डाला किड शूज। अभी Amazon आपसे पूछेगा कि मैच टाइप आप कौन सा डालना चाहते हैं। अगर आप एग्जैक्ट मैच डालते हैं तो कौन सा कौन सा ऐसा कीवर्ड है जो कस्टमर अगर सर्च करेगा तो आपका एड शो होगा। जैसे देखिए, अगर किड शूज आपका कीवर्ड टारगेटिंग में है और कोई सर्च करता है किड्स शू, यहाँ पर एस नहीं है, तो भी आपका एड शो होगा। कोई सर्च करता है किड्स शूज जो एग्जैक्ट है, तब आपका एड शो होगा। कोई अगर सर्च करता है किड शूज जहां पे एस रिमूव हो चुका है, तब भी आपका एड शो होगा। मतलब सिंगुलर प्लूरल यहाँ पे काउंट होता है एग्जैक्ट मैच में। यहाँ पे देखिए फ्रेज मैच, जब आपका कीवर्ड है किड शूज और मैच टाइप है फ्रेज, तब कौन सा कौन सा ऐसा सर्च टर्म है जब कस्टमर सर्च करेगा आपका एड शो होगा।
तो यहाँ पे देखिए कोई अगर सर्च करता है किड्स शूज विथ लेस, मतलब यहाँ पे देखिए किड्स शूज है लेकिन कुछ अलग-अलग वर्ड्स भी है। दूसरा है kids shoes for 7 year old, ठीक है। तो इस तरीके के अगर कीवर्ड कस्टमर सर्च करता है तब भी आपका ऐड शो होगा। कब शो होगा? जब आप फ्रेज मैच यूज करेंगे। अभी ब्रॉड का बात करते हैं। ब्रॉड हालाँकि आप देखेंगे ब्रॉड ना किड्स शूज पे जाता है, चिल्ड्रन शूज पे जाता है, कोई अलग ब्रांड नेम सर्च करता है तब ऐड दिखाता है, किड्स फुटवेयर मतलब रिलेटेड प्रोडक्ट्स में भी जाता है। तो ब्रॉड क्या हो रहा है ना, बहुत ज्यादा ब्रॉड जा रहा है, जो एक प्रॉब्लम है जो बहुत सारे सेलर्स ने Amazon को भी कंप्लेन किया कि देखिए Amazon यहाँ पे एक प्रॉब्लम आ रहा है, ब्रॉड बहुत ज्यादा ब्रॉड जा रहा है, ऐसे ऐसे जगह पे ऐड शो कर रहा है जहां पे रेलेवेंसी बिल्कुल नहीं है और ऑडियंस बिल्कुल रेलेवेंट नहीं है। तब Amazon ने क्या किया, ब्रॉड मॉडिफायर लॉन्च किया। अभी ब्रॉड मॉडिफायर क्या है, आप ब्रॉड मैच ही सिलेक्ट करेंगे लेकिन सिर्फ आप प्लस साइन ऐड करेंगे, जो वर्ड आप चाहते हैं कस्टमर अगर सर्च करे और वो सर्च में होना ही चाहिए। अगर आप किड्स के आगे प्लस ऐड करते हैं मतलब जो कस्टमर सर्च करे उसके अंदर वो वर्ड होना ही चाहिए, मस्ट। यहाँ पे देखिए किड्स के आगे भी प्लस है, शूज के आगे भी प्लस है, मतलब ये दो वर्ड होना ही चाहिए। जैसे यहाँ पे देखिए शूज फॉर किड्स, शूज भी हुआ किड्स भी हुआ, किड्स शूज अंडर $25, दो वर्ड है यहाँ पे, तो ये होना ही चाहिए तभी आपका ऐड शो होगा। तो यहाँ पे थोड़ा लिमिट कर रहा है। तो ऑडियंस का अगर कोई भी क्वेश्चन भी रहेगा ना वो कमेंट में पूछ सकते हैं, हम लोग इसको आंसर भी कर सकते हैं ना। तो हम लोगों ने पहले देखा, हम लोग का स्पॉन्सर प्रोडक्ट्स है, स्पॉन्सर ब्रांड्स है, स्पॉन्सर डिस्प्ले है ना। हम लोगों ने स्पॉन्सर प्रोडक्ट्स में जाके अभी देखा कि स्पॉन्सर प्रोडक्ट्स में प्रोडक्ट टारगेटिंग आता है, कीवर्ड टारगेटिंग आता है, जो मैनुअल टारगेटिंग के अंदर है। जो हम लोग का दूसरा मैच टाइप्स है स्पॉन्सर ब्रांड्स और स्पॉन्सर डिस्प्ले। स्पॉन्सर ब्रांड्स में अगर आप देखेंगे सेकंड टेबल को, स्पॉन्सर ब्रांड्स में भी आप प्रोडक्ट टारगेट कर सकते हैं, कीवर्ड टारगेट कर सकते हैं। लेकिन स्पॉन्सर डिस्प्ले जब जाते हैं, स्पॉन्सर डिस्प्ले में आप कीवर्ड टारगेट नहीं कर सकते, ठीक है जी। तो एक काम करते हैं, हम लोग एक बार स्क्रीन में जाते हैं और देखते हैं कि एड कैसे दिखता है ना, ये एक एक एड कैसा दिखता है, कौन सा होता है स्पॉन्सर्ड प्रोडक्ट्स, कौन सा होता है स्पॉन्सर्ड ब्रांड्स ना। तो हम लोग क्या करेंगे, एक आ, कोई भी सर्च कर लेंगे वाटर बॉटल ना। अभी देखिए जैसे ये फर्स्ट एड आपका शो हो रहा है बोरोसील का, ये है हेडलाइन सर्च एड्स और इसको हम लोग स्पॉन्सर्ड ब्रांड्स एड बोलते हैं। ये है स्पॉन्सर्ड ब्रांड्स का हिस्सा। नेक्स्ट हम लोग जब थोड़ा नीचे जाएंगे, ये जो आप चार लिस्टिंग देख पा रहे हैं जिसके अंदर स्पॉन्सर्ड लिखा हुआ है, ये है आपका स्पॉन्सर्ड प्रोडक्ट्स का पार्ट, ठीक है। अभी हम लोग अगर थोड़ा नीचे आएंगे ना, ये भी है आपका स्पॉन्सर्ड ब्रांड्स, स्पॉन्सर्ड ब्रांड्स का वीडियो एड्स।
अभी देखिए यहाँ पे एक साइड में भी एक ऐड आ रहा है, है ना? ये ऐड स्पॉन्सर्ड डिस्प्ले का, क्योंकि ये एज अ बैनर आता है, है ना? यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी कुछ एड्स है जो आपका स्पॉन्सर्ड प्रोडक्ट्स का ऐड है, ठीक है। ये देखिए, ये एक और ऐड है जो आपका स्पॉन्सर्ड डिस्प्ले का है, जो बैनर के तरफ से है, बैनर जैसा है। हम लोग थोड़ा अगर नीचे आएँगे तो और एड्स देख सकते हैं। सो ये देखिए, ये है brand ads, multiple brand ads. और यहाँ पे देखिए, ये हुआ आपका डिस्प्ले एड्स, स्पॉन्सर्ड डिस्प्ले। अभी हम लोग अगर एक लिस्टिंग के अंदर भी जाएँगे ना, एक लिस्टिंग के अंदर जाते हैं बोल्ड फिट का। अभी यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ प्रोडक्ट लिस्टिंग के अंदर कौन सा कौन सा ऐड शो होता है, क्या क्या ऐड होता है। ये आप ऊपर देखिए एक ऐड शो हो रहा है, है ना, इसके अंदर भी स्पॉन्सर लिखा हुआ है। ये भी है स्पॉन्सर डिस्प्ले का पार्ट। यहाँ पे भी देखिए, ये भी है डिस्प्ले, क्योंकि एज अ बैनर आता है ना। यहाँ पे भी देखिए, ये नहीं ये वाला, ये भी है आपका स्पॉन्सर डिस्प्ले। ये वाला जो देखिए, ये है स्पॉन्सर्ड प्रोडक्ट्स, ठीक है। हाँ बिल्कुल। यहाँ पे हम लोग थोड़ा नीचे अगर आएँगे, यहाँ पे और एड्स देखिए, ये हुआ आपका स्पॉन्सर्ड प्रोडक्ट्स, ये हुआ स्पॉन्सर्ड ब्रांड्स, ये देखिए स्पॉन्सर्ड डिस्प्ले, ठीक है। तो ये हो गया यहाँ पे, ठीक है। तो ये डिफरेंट टाइप ऑफ एड्स है जो हम लोग को दिखता है। अभी हम लोगों ने देखा स्पॉन्सर्ड प्रोडक्ट्स के अंदर ऑटोमेटिक टारगेटिंग का ऑप्शन है, ठीक। लेकिन जनरली क्या होता है ना, कोई भी हम्म, हम्म। जी, तो ऑटोमेटिक टारगेटिंग में क्या होता है ना, ऑटोमेटिक टारगेटिंग में जैसे हम लोगों ने बात किया कि आप Amazon को पूरा छूट दे देते हैं कि मैं सिर्फ आपको बजट बताऊँगा आप और ये प्रोडक्ट बताऊँगा कि इसके ऊपर एडवर्टाइज करना है। जैसे आप Amazon को कॉन्ट्रैक्ट दे रहे हैं, ये है, आप कीजिए जो मर्जी आपको करना है, ठीक है। तो वो खुद डिसाइड करता है कौन सा कीवर्ड चूज करना है एडवर्टाइज करने के लिए, कौन सा प्रोडक्ट चूज करना है एडवर्टाइज करने के लिए। तो वहाँ पे आपका कुछ कंट्रोल नहीं रहता सिवाय बजट का, ठीक है, और बिड्स का। मैनुअल टारगेटिंग में आप खुद कीवर्ड सिलेक्ट कर सकते हैं, खुद प्रोडक्ट सिलेक्ट कर सकते हैं जिसके ऊपर आपका एड शो होगा। लेकिन यहाँ पे बहुत सारे सेलर्स ना एक गलती करते हैं, क्योंकि ऑटोमेटिक टारगेटिंग बहुत ईजी है, ज्यादा मेहनत करने का है नहीं यहाँ पे। तो बहुत सारे सेलर्स क्या करते हैं, वो डायरेक्ट ऑटोमेटिक स्टार्ट कर देते हैं। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आता है, जब Amazon का ए नाइन एल्गोरिथम ऐसा है ना, Amazon का ए नाइन एल्गोरिथम ऐसा है कि उसके पास अगर डेटा नहीं है और कोई प्रोडक्ट न्यू है तो उसको पता नहीं है कि कौन सा प्रोडक्ट के ऊपर ऐड शो करना है, कौन सा कीवर्ड के ऊपर ऐड शो करना है। कोई अगर सर्च, सोचिए आप सेल करते हैं डॉग हार्नेस, डॉग का जो बेल्ट आता है, और कोई सर्च कर रहा है कैट बेड, तो आपका ऐड शो हो सकता है, लेकिन वो तो रेलेवेंट हुआ नहीं। तो उससे बचने के लिए हम लोग क्या करते हैं, पहले ए नाइन एल्गोरिथम जो होता है उसको ट्रेन करते हैं। कैसे ट्रेन करते हैं हम लोग? पहले मैनुअल टारगेटिंग कैंपेन रन करते हैं, कीवर्ड टारगेटिंग, और उसमें जैसे सेल आना स्टार्ट होता है तब Amazon के पास डेटा जाता है कि चलो अब मुझे मालूम चल रहा है कि कौन सा प्रोडक्ट्स इस या कौन सा कीवर्ड इस प्रोडक्ट के साथ अच्छा जाता है। और जब आप मैनुअल टारगेटिंग रन करते हैं सात से दस दिन के लिए और कुछ सेल लेके आते हैं, तब Amazon का डेटा भी भर जाता है कि हाँ उनको अभी पता है कि कौन सा एड रन करना है, कौन सा कीवर्ड के ऊपर रन करना है ऑटोमेटिक। तो तब जाके अगर आप ऑटोमेटिक टारगेटिंग रन करेंगे तब उसका रिजल्ट बहुत अच्छा आएगा। और जनरली हम लोग ये भी देखें कि बहुत सारे ब्रांड्स बहुत ज्यादा बजट देते हैं ऑटोमेटिक कैंपेन के ऊपर। जनरली हम लोग जो सजेस्ट करते हैं दस पंद्रह परसेंट से ज्यादा बजट ऑटोमेटिक के ऊपर देना ही नहीं चाहिए। आ, जैसे हम लोग एड्स के अंदर जाते हैं ना, आ, कुछ बहुत इंपॉर्टेंट मैट्रिक्स आता है, ठीक है। पहले हम लोग मैट्रिक्स को थोड़ा समझ लेंगे, उसके बाद डैशबोर्ड में जाके मैं मैट्रिक दिखाऊंगा। ये मेन चार मैट्रिक है जो हर एक सेलर को समझना चाहिए। अगर वो एड्स के ऊपर कोई भी डिसीजन लेना चाहता है या वो मालूम करना चाहता है एड्स कैसे परफॉर्म कर रहा है, ये चार मैट्रिक है जिसके ऊपर पूरा डिपेंड करता है सब कुछ, ठीक है। फर्स्ट तो आपका सीटीआर। सीटीआर को हम लोग डॉक्टर ऑफ एड्स भी बोलते हैं। सीटीआर मतलब क्लिक थ्रू रेट। दूसरा आता है सीवीआर, कन्वर्जन रेट। तीसरा आता है ACoS, advertising cost of sales, और चौथा आता है टैकोस, ठीक है। मैं एक बार एड्स का डैशबोर्ड दिखाता हूँ कि ये क्या-क्या चीज़ है ताकि आप लोगों को थोड़ा आइडिया हो जाए ना। हम्म। जी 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 बिल्कुल। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, then we can come and check एक एक चीज़ क्या है। तो हम लोग कैंपेन मैनेजर में जाएंगे। यहाँ पे देखिए एकॉस जो हम लोगों ने बात किया, स्पेंड कितना स्पेंड हुआ, क्लिक्स, सेल्स, राइट। यहाँ पे आप देखेंगे जैसे एड्स के अंदर आएंगे ना, आपको एक एक डेटा पॉइंट मिलेगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखिए spend, order, sale, ACoS, ACoS जिसके बारे में हम लोग बात कर रहे थे, ठीक है। उसके बाद हम लोग यहाँ पे कॉलम्स में जैसे आएंगे देखेंगे, आप यहाँ पे देखिए सी टी आर का ऑप्शन है, एकॉस का ऑप्शन है ना। तो ये आपको एड्स के डैशबोर्ड में मैट्रिक्स है, हर एक कैंपेन में आप देख सकते हैं ये चार मैट्रिक्स है ना। लेकिन ये क्या चीज है वो जानना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एक एक चीज क्या है ना। तो सीटीआर क्या होता है देखिए, सीटीआर बेसिकली हम लोग बोलते हैं क्लिक थ्रू रेट, ठीक है, और कन्वर्शन मतलब कन्वर्शन रेट, मतलब सीटीआर मतलब मैं समझा देता हूं आपको, मैं डैशबोर्ड में ही दिखा देता हूं Amazon में जाके। अभी सोचिए आप कस्टमर हैं, आप जाके सर्च करते हैं वाटर बॉटल, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पे एक ऐड है, सोचिए ऐसे ऐड 100 लोग देख रहे हैं, ठीक है, और 100 लोग में से सिर्फ 4 लोग आपका ऐड को क्लिक करते हैं और लिस्टिंग में जाते हैं। मतलब 100 में से सिर्फ 4 लोग आपका लिस्टिंग के अंदर गए हैं ऐड को क्लिक करके, तो आपका सीटीआर होगा 4%। तो इस तरीके से सीटीआर कैलकुलेट होता है, मतलब कितने लोगों को ऐड दिखाया गया है उसमें से कितने लोग क्लिक करके अंदर गए हैं, ठीक है। अभी कन्वर्जन रेट समझते हैं। ये आपका प्रोडक्ट का लिस्टिंग है, हाँ ये है आपका प्रोडक्ट लिस्टिंग, ठीक है। इसमें सोचिए 100 लोग आपका प्रोडक्ट लिस्टिंग अभी देख रहे हैं, ठीक है, उसमें से सिर्फ 4 लोग या पांच, पांच लोग जाके ये बाय नाउ करते हैं, ठीक है, मतलब प्रोडक्ट खरीदते हैं। मतलब अभी 100 में से 5 लोग खरीद रहे हैं, मतलब आपका कन्वर्जन रेट हो गया 5%। तो ये है कन्वर्जन रेट, ठीक है। अभी हम लोग जाके समझते हैं कि एकॉस और टैकोस क्या है। अभी एकॉस मतलब सोचिए आप एड रन कर रहे हैं और आपने सोचिए एक सौ रुपए खर्चा किया है, एक सौ रुपए एड में खर्चा किया है, उसमें से आपका एड में सेल आया है हजार रुपए का, ठीक है। यहाँ पे एड का सेल मैं स्पेसिफिकली बोल रहा हूं, ठीक है। मतलब आपने सौ रुपए खर्चा किया, हजार का सेल आया, सौ रुपए आपका हजार का कितना परसेंट हुआ, दस परसेंट, तो आपका एकॉस हो जाएगा दस परसेंट। अभी हम लोगों ने ये भी डिस्कस किया कि आपका जब एड का सेल आता है उसमें से ऑर्गेनिक ऑर्डर भी आता है, तो ऐसा हो सकता है कि हम लोग जब एक सौ रुपए का एड रन कर रहे थे उसमें से लेट्स एज्यूम हम लोगों को पांच सौ रुपए का सेल आया, बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए पांच सौ रुपए का एड का सेल आया, और उसमें जो सेल आया उससे इन्फ्लुएंस होके पांच सौ रुपए का ऑर्गेनिक ऑर्डर भी आ गया। मतलब आपका टोटल सेल कितना आया, हजार रुपए का, एड का सेल पांच सौ, ऑर्गेनिक का पांच सौ, लेकिन आपने टोटल कितना खर्चा किया एड्स में, एक सौ रुपए। अभी आपका कितना स्पेंड हुआ टोटल का, दस परसेंट। तो ये टोटल जब हम लोग टैकोस का बात करते हैं, टैकोस में आपका ऑर्गेनिक ऑर्डर भी आता है और एड्स का ऑर्डर भी आता है, जहां पे एकॉस में सिर्फ एड्स का ऑर्डर आता था। ठीक है?
दूसरा चीज जो हम लोग जब एड्स का बात करते हैं ना, दो और चीज आता है। एड्स में जो खर्चा होता है या Amazon कैसे आपसे पैसा लेता है, तो दो तरीके का होता है। एक होता है आपका सीपीसी मॉडल, जहां पे जब कोई भी एड के ऊपर क्लिक करता है तब Amazon आपको चार्ज करता है ऑन क्लिक। दूसरा आता है VCPM, views per thousand viewable impression, okay, या फिर कॉस्ट ऑफ थाउजेंड। हाँ, तो जो सीपीसी होता है, सीपीसी में आप कॉस्ट पर क्लिक, मतलब एक एक क्लिक में आपको Amazon चार्ज करेगा। जहाँ पे वीसीपीएम होता है, वीसीपीएम मतलब cost per thousand viewable impression, मतलब हजार बार आपका एड दिखाया गया है उसमें कितना चार्ज होगा। तो वो क्लिक के ऊपर नहीं होता बल्कि इंप्रेशंस के ऊपर होता है, मतलब हजार बार अगर दिखाया गया है तो Amazon कुछ आपको चार्ज करता है, ठीक है। तो इस ये बेसिक डिफरेंस होता है। तो हम लोगों ने ये चार मैट्रिक की बात किया, C T R, C V R, ACoS, TACoS. यहाँ पे जो हम लोग सी टी आर का बात कर रहे हैं ना, सी टी आर कम है ज्यादा है, उसको जनरली ये जो छह चीज आप लिस्टिंग के ऊपर देख रहे हैं ना स्क्रीन के ऊपर, ये छह चीज जनरली बताता है कि आपका C T R, click through rate कितना ज्यादा होगा, कितने लोग आपका एड को क्लिक करेगा, वो आपका डिटरमाइन करेगा कि ये छह चीज कितना अच्छा है। फर्स्ट आपका मेन इमेज, क्योंकि अगर एड के ऊपर क्लिक नहीं आता है तो आपका एड्स में खर्चा बढ़ जाएगा। तो ये चीज है। यहाँ पे देखिए फर्स्ट है मेन इमेज। जब आपका मेन इमेज कस्टमर देख रहा है तो विद इन थ्री सेकेंड उसका दिमाग और आंख के बीच में कनेक्शन होना चाहिए कि ये चीज क्या है, क्या प्रॉब्लम सॉल्व करता है और कैसे मेरे मदद करेगा। अगर वो ज्यादा टाइम लगता है मतलब आपका वो कस्टमर चला गया, अब आपके ऊपर एड के ऊपर क्लिक नहीं आएगा। सेकंड चीज है विजिबल टाइटल। आप देखेंगे हर एक एड में ये टाइटल शो करता है ना, लेकिन एक चीज आप नोटिस करेंगे जब आप मोबाइल में देखते हैं ना, पूरा टाइटल 200 कैरेक्टर शो नहीं होता है, एक small part of the title show होता है। मोबाइल पे अराउंड 80 कैरेक्टर शो होता है और बाकी जो कैरेक्टर्स है वो शो नहीं होता है। वहां पे डेस्कटॉप में, मतलब पीसी में या लैपटॉप में जब आप देखते हैं वहां पे सिर्फ 120 कैरेक्टर्स के अराउंड शो होता है, बाकी जो कैरेक्टर्स है टाइटल का पार्ट है वो शो नहीं होता है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि आपका जो प्रोडक्ट का मेन फीचर्स है वो उस टाइटल के कैरेक्टर में आ जाए। मोबाइल में 80 कैरेक्टर्स, डेस्कटॉप में 120 कैरेक्टर्स। नेक्स्ट आपका नंबर ऑफ रिव्यूज जो थर्ड पे आता है, आपकी लिस्टिंग के ऊपर कितना रिव्यूज है वो डिटरमाइन करेगा कि कस्टमर कितना ज्यादा ट्रस्ट करेगा। क्योंकि मैंने अभी तक ऐसा प्रोडक्ट खरीदा नहीं है जिसमें रिव्यूज कम है, क्योंकि वो ट्रस्ट उतना आता नहीं है। जी। नेक्स्ट आता है आपका कूपन्स। आपने एक चीज नोटिस किया होगा, जैसे आप कोई प्रोडक्ट सर्च करते हैं जिसके ऊपर कूपन रहता है, हरा कूपन या लाल कूपन, वो ज्यादा अटेंशन ग्रैब करता है और उसके ऊपर आप ज्यादा क्लिक करना चाहते हैं, क्योंकि ये माइंडसेट है हम लोगों का, जहां पे डिस्काउंट है वहां पे जाके क्लिक करें। तो कूपन डील अगर रन हो रहा है, बिल्कुल, और मैक्सिमम कस्टमर उसी के ऊपर ध्यान रखते हैं और उसके लिए वेट करते हैं ना, कब डिस्काउंट छोड़ेगा तब हम लोग जाके परचेज करेंगे ना। तो ये अगर आपके लिस्टिंग के ऊपर है, आपको ऐड को ज्यादा क्लिक मिलने का चांसेस है। नेक्स्ट इज प्राइस, आपका प्राइस कितना है वो भी डिटरमाइन करेगा आपका ऐड में क्लिक आएगा कि नहीं आएगा। अगर बाकी प्रोडक्ट का प्राइस आपसे कम है, आपका बहुत ज्यादा है, तो ये चांसेस कम है कि आपको ज्यादा क्लिक मिले, मतलब आपको ऐड को कहीं और पे शो करना है। फोर्थ, सॉरी सिक्स जो इंपॉर्टेंट है वो है डिलीवरी टाइम। अभी आप चीज नोटिस करेंगे, आप प्रीपेड ऑर्डर करते हैं, मैक्सिमम लोग प्रीपेड ऑर्डर करते हैं, पहले ही पे करते हैं, तो उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि प्रोडक्ट जल्दी आए आपके पास। और आप शायद आपका डिसीजन इससे भी बने कि कौन सा प्रोडक्ट जल्दी आएगा, उसके ऊपर आपका परचेज डिसीजन भी बने। शायद ऐसा हो सकता है दो कंपेटिटर है, दो प्रोडक्ट है, दो सेम तरीके का प्रोडक्ट है, लेकिन आप अपना डिसीजन खरीदने का तभी बनाएंगे जिसमें डिलीवरी का टाइम कम है। तो एक मेन चीज है। हाँ, अभी जो ऑडियंस देख रहे हैं ना, उनको हम लोगों ने बताया C T R, C V R, right? लेकिन ये जो मैट्रिक्स है, यहाँ पे जो टेबल आप देख पा रहे हैं ना, ये टेबल जनरली डिटरमाइन करेगा, आप अगर एड्स रन कर रहे हैं, ये टेबल के ऊपर आप बेसिस करके पूरा डिसीजन ले सकते हैं, ठीक है। कैसे? यहाँ पे आप टेबल में देखेंगे चार बॉक्सेस बना हुआ है। फर्स्ट जो बॉक्सेस पर्पल में है, वहां पे देखिए, अगर आपका कन्वर्जन रेट हाई है, सीटीआर हाई है, मतलब आपको एड्स में अच्छा क्लिक्स मिल रहा है, उसके बाद परचेज भी अच्छा हो रहा है क्योंकि कन्वर्जन रेट भी हाई है। तो आपको क्या करना है, अगर आपका कन्वर्जन रेट भी अच्छा है, सीटीआर भी अच्छा है, तो आपको ये अच्छा है, मतलब देखिए एक सीटीआर अगर 0.4% से ऊपर है मतलब वो अच्छा है, एक कन्वर्जन रेट अगर 8-10% से ऊपर है मतलब वो बहुत अच्छा है। तो अगर आपका सीटीआर सीवीआर दोनों ही अच्छा है मतलब आपका एड्स अच्छा खासा जा रहा है, कुछ करने का जरूरत नहीं है, आप एड्स को स्केल कर सकते हैं, बजट बढ़ा सकते हैं। जो आपका सेकंड बॉक्स है येलो कलर में, जहां पे आपका सीटीआर हाई है और कन्वर्जन रेट लो है, सीटीआर हाई कन्वर्जन रेट लो मतलब आपका एड्स में तो क्लिक आ रहा है, लेकिन उसके बाद कन्वर्जन रेट मतलब परचेज कम हो रहा है। तो ऐसा अगर सिचुएशन आया तो आपको क्या करना है, तब आपको क्या करना है, जो आपका प्रोडक्ट लिस्टिंग के अंदर है, क्योंकि प्रोडक्ट लिस्टिंग तक कस्टमर आ रहे हैं, उसके बाद वाले जो स्टेप है उसको कस्टमर करना नहीं चाह रहे। मतलब आपको जो बाकी इमेज है आपके प्रोडक्ट के अंदर उसके ऊपर काम करना है, आपका ये प्लस कंटेंट जो है उसके ऊपर काम करना है, या अगर आप प्रीमियम प्लस कंटेंट यूज करते हो उसके ऊपर काम करना है। दूसरा फर्स्ट पेज रिव्यू, आप एक चीज नोटिस करेंगे, आपका रिव्यूज आप नीचे जैसे स्क्रॉल करेंगे प्रोडक्ट लिस्टिंग के, आप नीचे देखेंगे सिर्फ छह सात रिव्यू शो होता है, बाकी रिव्यू देखने के लिए आपको सी ऑल रिव्यूज करना पड़ता है, मतलब दूसरे पेज में जाना पड़ता है जो मैक्सिमम लोग नहीं जाते हैं। तो वो चीज है जो आपको ध्यान रखना है। Question and answer section, question answer section में क्या आप कस्टमर की क्वेरी सॉल्व कर रहे हैं। एक वेबसाइट आता है answer the public dot com, जिसमें जाके आप अपना प्रोडक्ट का कीवर्ड डालेंगे तो वो आपको दिखा देता है कि कस्टमर अभी कौन सा क्वेश्चन ज्यादा सर्च कर रहे हैं, वो आप अपना लिस्टिंग में डाल सकते हैं और आप एज ए सेलर खुद आंसर भी कर सकते हैं।
नेक्स्ट यहाँ पे देखिए हम लोग आ जाते हैं यहाँ पे दूसरे बॉक्स में जो येलो कलर का है, आपका लेफ्ट हैंड साइड नीचे का है, ठीक है, जहाँ पे आपका सीवीआर हाई है, कन्वर्जन हाई है, मतलब परचेस अच्छा हो रहा है, लेकिन सीटीआर लो है, मतलब एड में क्लिक कम आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जाके आपको वो सब चीज देखना है जो हम लोगों ने थोड़ी देर पहले देखा है, छह पॉइंट्स, जहाँ पे आपको मेन इमेज के ऊपर काम करना है, रिव्यूज के ऊपर काम करना है, ऑफर मतलब प्राइस के ऊपर काम करना है, कूपन डील अगर है नहीं है वो देखना है। दूसरा आपका रेलेवेंसी ऑफ एड, मतलब आपका एड क्या सही ऑडियंस के सामने जा रहा है या नहीं जा रहा है, इसके ऊपर काम करना है, ठीक है। और जो लास्ट बॉक्स हम लोग का बचता है लाइट पर्पल में, जहां पे आपका सीटीआर भी लो है, कन्वर्जन रेट भी लो है, तो इस सिलसिले में, इस केस में आपको पूरा लिस्टिंग के ऊपर काम करना होगा, या फिर आपका जो प्रोडक्ट सिलेक्शन है वो अच्छा नहीं हुआ है, क्योंकि आपको ना एड में क्लिक आ रहा है और ना परचेज हो रहा है, ठीक है। तो हम लोग ये काम करते हैं, अभी हम लोगों ने देखा sponsor product, sponsor brand display. Sponsor products तो हम लोगों ने देख लिया कि स्पॉन्सर प्रोडक्ट्स कैसा है, उसके अंदर क्या आता है। हम लोग जाके देखते हैं स्पॉन्सर ब्रांड्स कैसा होता है, स्पॉन्सर डिस्प्ले कैसा होता है ना। तो यहाँ पे जैसे हम लोग क्रिएट कैंपेन में जाएंगे, आपके पास दो ऑप्शन आएगा, सॉरी तीन ऑप्शन आएगा। देखिए यहाँ पे है sponsor product, sponsor brands, display. हम लोगों ने बात किया स्पॉन्सर प्रोडक्ट्स के बारे में, अभी बात करते हैं स्पॉन्सर ब्रांड्स। तो हम लोग अंदर जाएंगे, तो हम लोगों ने जैसे बात किया 80% बजट ब्रांड्स क्या करते हैं, स्पॉन्सर प्रोडक्ट्स में लगाते हैं, जो बाकी 20% बच जाता है उसको डिवाइड करते हैं स्पॉन्सर ब्रांड्स एंड डिस्प्ले में। तो यहाँ पे स्पॉन्सर ब्रांड्स देखिए कैसा है, यहाँ पे आपको कैंपेन नेम सेट करने का बोलते हैं, कुछ भी आप नेम रख सकते हैं। पोर्टफोलियो हम लोगों ने बात किया क्या है, यहाँ पे बजट, आप कितना बजट डालना चाहते हैं। यहाँ पे अगर आप चाहते हैं कि मैं कैंपेन को सिर्फ दो दिन के लिए रन करूं, सोचिए आप कोई फेस्टिवल आ रहा है सिर्फ दो दिन का, सोचिए होली आ रहा है, उसके लिए आप स्पेशल एक कैंपेन क्रिएट करते हैं जहां पे आपने इमेजेस में होली का रंग वगैरह ये सब ऐड किया, तो उसको आप दो दिन के लिए रन करेंगे अगर, तो एंड डेट आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप कैंपेन को हमेशा के लिए रन करना चाहते हैं, कोई ऐसे स्पेशल ओकेशन नहीं है, तो आप इसको एंड डेट को खाली छोड़ सकते हैं। आप बजट यहाँ पे सेट कर सकते हैं। सोचिए हम लोगों ने दो सौ रुपए का बजट दिया, ठीक है। अब इसको डेली सेट कर सकते हैं या लाइफ टाइम भी सेट कर सकते हैं, मतलब कैंपेन जितना टाइम तक चलेगा उसमें सिर्फ दो सौ रुपए ही खर्चा करेगा।
दूसरा यहाँ पे आ जाता है देखिए गोल्स, मतलब गोल्स या फिर यहाँ पे ये भी बोल सकते हैं कि कैसे आप चाहते हैं Amazon आपको चार्ज करे। सीपीसी, देखिए यहाँ पे सीपीसी है। जब हम लोग ड्राइव पेज विजिट करते हैं तो यहाँ पे कॉस्ट टाइप है सीपीसी, मतलब आपको एक एक क्लिक के ऊपर Amazon चार्ज करेगा। जब हम लोग इसके ऊपर आ जाते हैं, यहाँ पे देखिए cost per thousand viewable impression VCPM, मतलब हजार बार आपका एड शो होगा तब जाके Amazon चार्ज करेगा। तो ये दो ऑप्शन आपके पास है। हम लोगों ने ये भी डिस्कस किया कि दो में डिफरेंस क्या है ना, तो हम लोग इसमें से आप कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं, कुछ भी आप सिलेक्ट करें नीचे का हर एक चीज सेम ही आएगा। यहाँ पे आप लोगों ने सिलेक्ट किया सीपीसी मॉडल। यहाँ पे देखिए ऑटोमेटेड बिडिंग, क्या आप चाहते हैं Amazon खुद बिड करे या आप सेट करना चाहते हैं बिडिंग। यहाँ पे अगर हम लोग मैनुअल करते हैं ना, तो यहाँ पे आप ये सेट कर सकते हैं कि मैं चाहता हूँ कि कुछ स्पेशल प्लेसमेंट है जिसके लिए मैं दस परसेंट ज्यादा बिड करना चाहता हूँ, अगर आ, ऐसा हो कि मुझे सेल आ सकता है, तो वो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। हालांकि इसको आप खाली रख सकते हैं, जनरली खाली रखना ही अच्छा रहता है। दूसरा देखिए यहाँ पे स्पॉन्सर्ड ब्रांड्स में ये है आपका एड्स का डिफरेंट टाइप्स, ठीक है। फर्स्ट आता है प्रोडक्ट कलेक्शन। प्रोडक्ट कलेक्शन में क्या होता है, देखिए प्रोडक्ट कलेक्शन में आप ये तीन जगह पे आपका कस्टमर को लेके जा सकते हैं। फर्स्ट हुआ स्टोर ऑन Amazon, मतलब अगर आपका Amazon का स्टोर बना हुआ है तो उसके ऊपर आप ले जा सकते हैं। यहाँ पे मैं एक स्टोर चूज करूंगा जो इस ब्रांड का ऑलरेडी है, ठीक है। यहाँ पे देखिए कोई सब पेज, स्टोर कैसा होता है मैं एक बार दिखा देता हूँ, ठीक है। तो ये देखिए विजिट बोल्ड फिट स्टोर, यहाँ पे जैसे हम लोग क्लिक करेंगे स्टोर में हम लोग डायरेक्ट चले जाएंगे। ये देखिए ये इस तरीके का दिखता है स्टोर्स, ठीक है। और इसमें ना डिफरेंट मल्टीपल सब पेज, यहाँ पे डिफरेंट पेज है जिसके ऊपर आप जा सकते हैं। तो यहाँ पे आप मल्टीपल सब पेजेस सिलेक्ट कर सकते हैं जहाँ पे आप भेजना चाहते हैं। और आप यहाँ पे न्यू लैंडिंग पेज, मतलब अगर आप तीन प्रोडक्ट, सिर्फ तीन प्रोडक्ट सिलेक्ट करते हैं, जैसे यहाँ पे हुआ, तो यहाँ पे हम लोग उसके ऊपर भी भेज सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ, दिखा देता हूँ। अगर आप लैंडिंग पेज सिलेक्ट करेंगे तो कैसा आएगा। तो यहाँ पे देखिए हम लोगों ने तीन चार प्रोडक्ट सिलेक्ट कर दिया। यहाँ पे हम लोग प्रीव्यू लैंडिंग पेज करते हैं कि लैंडिंग पेज कैसा दिखेगा। जो यहाँ पे ऑप्शन है new landing page, create new landing page का ना, वो अगर आप सिलेक्ट करते हैं तो कैसा आपका ऐड दिखता है, कहाँ पे लेके जाता है।
तो इस तरीके का पेज में लेके जाएगा आपका ऐड को, ठीक है। दूसरा यहाँ पे कस्टम यूआरएल, कस्टम यूआरएल में आप कुछ भी कस्टम यूआरएल यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये Amazon का यूआरएल होना चाहिए, ठीक है। कोई आपका प्रोडक्ट का स्टोर पेज है या फिर कुछ अलग लैंडिंग पेज है आपका प्रोडक्ट का, मतलब आपका प्रोडक्ट का यूआरएल है, उसको आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ये कुछ ऑप्शंस हैं। यहाँ पे मैं स्टोर्स डलता, हाँ बताइए। हाँ, लेकिन ये Amazon का वेबसाइट होना चाहिए। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। तो यहाँ पे सोचिए हम लोगों ने होम पेज सिलेक्ट किया। अभी हम लोग देखते हैं, यहाँ पे देखिए दो टारगेटिंग का ऑप्शन है। जैसे हम लोगों ने बात किया स्पॉन्सर ब्रांड्स में कीवर्ड टारगेटिंग का ऑप्शन आता है, प्रोडक्ट टारगेटिंग का भी ऑप्शन आता है। हालाँकि ब्रांड्स डिस्प्ले में आपका सिर्फ प्रोडक्ट टारगेटिंग का ऑप्शन आता है। तो यहाँ पे हम लोग अगर कीवर्ड टारगेटिंग सिलेक्ट करेंगे और सोचिए कुछ भी हम लोग यहाँ पे सिलेक्ट कर देते हैं, ठीक है, इसी को ऐड कर देते हैं ना, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ एग्जाम्पल के लिए। अब यहाँ पे देखिए एड्स कैसे दिखता है। देखिए ये है एड्स, ऐसे आपका ऐड दिखेगा, ठीक है। यहाँ पे डेस्कटॉप में जाएँगे तो ऐसे आपका ऐड दिखेगा, जैसे हम लोगों ने अभी देखा ना। ये कब दिखेगा? जब आप सिलेक्ट करेंगे प्रोडक्ट का कलेक्शन। अभी हम लोग स्टोर स्पॉटलाइट देखते हैं। जैसे हम लोगों ने देखा था आपका प्रोडक्ट कलेक्शन में आपको स्टोर का मल्टीपल सब पेजेस में भी जा सकते हैं, लेकिन जब हम लोग स्टोर स्पॉटलाइट सिलेक्ट करते हैं ना, तब सिर्फ आपका होम पेज में ही जाएगा। यहाँ पे देखिए आपको कोई ऑप्शन नहीं है स्टोर का सब पेज सिलेक्ट करने का। यहाँ पे जैसे आपने कीवर्ड डाला, यहाँ पे ये दिखाएगा कि आपका एड्स कैसे दिखेगा। देखिए इस तरीके का दिखेगा और कस्टमर को डायरेक्ट आपका स्टोर पेज में लेके जाएगा। इस तरीके का आपका ऐड दिखता है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो वीडियो, क्योंकि वीडियो में सब कुछ चेंज हो जाता है। यहाँ पे जैसे आप वीडियो सिलेक्ट करेंगे ना, यहाँ पे आप स्टोर का सब पेज में भी लेके जा सकते हैं। यहाँ तक कि सिर्फ वो प्रोडक्ट का जो लिस्टिंग पेज है जो हम लोग हमेशा देखते हैं उसके ऊपर भी ले जा सकते हैं। तो पहले हुआ स्टोर पेज, स्टोर पेज में देखिए अगर आप मल्टीपल, पहले तो आप स्टोर सिलेक्ट कर सकते हैं, उसके बाद कौन सा पेज में आप लेके जाना चाहते हैं उसको भी सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा हुआ आपका product detail page. Product detail page मतलब आप प्रोडक्ट का लिस्टिंग के ऊपर शो कर सकते हैं। आ, मतलब ऐड को अगर कोई क्लिक करेगा तो आपका प्रोडक्ट का लिस्टिंग के ऊपर जाएगा। अभी हम लोग जाएँगे देखते हैं कि कैसे ऐड दिखता है आपका। ये देखिए कुछ इस तरह के हम लोग एक वीडियो सेलेक्ट कर लेते हैं।
तो हम लोगों ने फिर इस तरीके का आपका ऐड दिखता है मोबाइल्स में, डेस्कटॉप में देखिए इस तरीके का आपका दिखता है, ठीक है, जो हम लोगों ने अभी थोड़ी देर पहले देखा। तो ये तीन तरीके का ऑप्शन आता है आपका जब हम लोग स्पॉन्सर ब्रांड्स में जाते हैं। अभी हम लोग एक काम करते हैं, हम लोग जाएँगे अभी स्पॉन्सर डिस्प्ले के अंदर और देखते हैं कि स्पॉन्सर डिस्प्ले किस तरीके होता है, क्योंकि उसमें जैसे हम लोग ने यहाँ पे सिर्फ तीन तरीके का देखा, लेकिन स्पॉन्सर डिस्प्ले में आप देखेंगे कि ग्यारह बारह जगह आपका ऐड शो करता है, ग्यारह बारह डिफरेंट तरीके का एड्स होता है। तो ये है आपका स्पॉन्सर डिस्प्ले, इसके अंदर जाएँगे हम लोग। अभी देखिए यहाँ पे सेम चीज़ है, आप कैंपेन नेम डाल सकते हैं कुछ भी, पोर्टफोलियो मतलब अगर ग्रुप करना चाहते हैं, बजट जो हमने बात किया। तो यहाँ पे आपका देखिए रीच, मतलब अगर आपका आप चाहते हैं Amazon आपको चार्ज करे V C P M wise, मतलब हज़ार इंप्रेशन के हिसाब से, तो आप इसको रीच में सिलेक्ट करेंगे। दूसरा पेज विजिट, पेज विजिट में आपका कॉस्ट टाइप होगा सीपीसी, कन्वर्शन वो भी सेम ही है लगभग, लेकिन उसका भी चार्ज टाइप है सीपीसी, या मतलब कॉस्ट पर क्लिक, एक एक क्लिक पे Amazon चार्ज करेगा। इसमें देखिए आप दो तरीके का ऑप्शन है, इमेज, अगर आप इमेज सेलेक्ट करेंगे तो क्या-क्या ऑप्शन है यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं। पहले हम लोग एक प्रोडक्ट सेलेक्ट करते हैं जिसको हम लोग एडवर्टाइज करना चाहते हैं। यहाँ पे आप दूसरा प्रोडक्ट भी सिलेक्ट कर सकते हैं, तीसरा प्रोडक्ट भी सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, चौथा भी सिलेक्ट कर सकते हैं, मतलब ये रोटेट करता रहेगा, ठीक है। दूसरा यहाँ पे है देखिए ऑप्शन टारगेटिंग में हम लोगों ने क्या देखा था कि आपको कीवर्ड टारगेटिंग नहीं मिलता है डिस्प्ले में, लेकिन प्रोडक्ट टारगेटिंग मिलता है। प्रोडक्ट टारगेटिंग का दूसरा नाम है कंटेक्सुअल टारगेटिंग, ठीक है। यहाँ पे देखिए choose products and category that you target, that you want to target. तो ये सिंपली सेम चीज है, प्रोडक्ट टारगेटिंग टारगेटिंग सेम ही चीज है। यहाँ पे बेसिकली ये बोल रहे हैं। हालाँकि ऑडियंस टारगेटिंग थोड़ा यहाँ पे ब्रॉड हो जाता है, जिसके बारे में हम लोग थोड़ी देर बाद डिस्कस करेंगे। सोचिए आपने सिलेक्ट किया कंटेक्सुअल टारगेटिंग या फिर प्रोडक्ट टारगेटिंग। आप नीचे आएँगे, यहाँ पे आप देखेंगे ऐड कैसे दिखता है। देखिए कितने तरीके का एड्स है यहाँ पे, देखिए आप सिर्फ इतने तरीके का आपका एड्स दिखता है। ये बहुत सारे हैं, बहुत सारे, लगभग बारह तरीके का, हाँ, मल्टीपल टाइप्स। लेकिन यहाँ पे अगर हम लोग जाते हैं, सोचिए वीडियोस, ठीक है, हम लोग ऑडियंस टारगेटिंग बाद में देखेंगे क्योंकि वो आपका व्यूज में भी आता है, इमेज में भी आता है ना। एक बार हम लोग वीडियो देखते हैं। सेम हम लोगों ने कंटेक्सुअल टारगेटिंग सिलेक्ट किया है क्योंकि ऑडियंस हम लोग थोड़ी देर बाद सिलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पे वीडियो एक सिलेक्ट करते हैं।
अभी देखिए इस तरीके का आपका ऐड है, ये एक दूसरा तरीके का है, यहाँ पे दिखाएगा अभी, ये तीसरा तरीके का। लेकिन सबसे ज्यादा ऑप्शंस था आपका बैनर्स में, ठीक है। उसके बाद आप लॉन्च कर सकते हो। ये हुआ वीडियो का। अभी हम लोग जब कॉन्टेक्चुअल टारगेटिंग ना सिलेक्ट करके ऑडियंस टारगेटिंग सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे खुल जाता है पूरा एक न्यू चैप्टर, ठीक है। तो यहाँ पे ये सब हटा देते हैं। यहाँ पे देखिए आपके पास तीन ऑप्शन है। पहले हुआ Amazon ऑडियंस, दूसरा हुआ व्यूज रिमार्केटिंग, तीसरा हुआ परचेज रिमार्केटिंग। पहले मैं व्यूज रिमार्केटिंग समझाता हूँ। व्यूज रिमार्केटिंग मतलब कोई आपके प्रोडक्ट लिस्टिंग के अंदर आया लेकिन परचेज नहीं किया, उसको आप टारगेट कर सकते हैं। सोचिए हम लोग व्यूज रिमार्केटिंग सिलेक्ट करते हैं, यहाँ पे देखिए आपके पास दो ऑप्शन है, ठीक है। फर्स्ट आप नीचे चले जाएंगे तो ऑडियंस में चला जाएगा, ज्यादा ब्रॉड। फर्स्ट दो ऑप्शन है कि एडवर्टाइज प्रोडक्ट, मतलब जिस प्रोडक्ट को आप एडवर्टाइज कर रहे हैं उसके अंदर कोई कस्टमर आया लेकिन वो परचेस नहीं किया, वो कितने दिन का आप सिलेक्ट कर सकते हैं। देखिए मतलब अगर मैं 30 दिन सिलेक्ट करता हूं, मतलब 30 दिन के अंदर कितने कस्टमर मेरे लिस्टिंग के अंदर आया लेकिन परचेस नहीं किया, उन सबको टारगेट करो। कैसे टारगेट कर सकते हैं? वीडियो से टारगेट कर सकते हैं, इमेजेस से भी टारगेट कर सकते हैं। इसका लुक बैक पीरियड मतलब हम लोग ये सेट कर सकते हैं कि 90 डेज तक, मतलब ऐसा बोल सकते हैं Amazon को कि लास्ट 90 डेज में, पिछले 90 दिनों में जितने भी लोग मेरे लिस्टिंग में आए हैं लेकिन खरीदा नहीं है, उसको टारगेट करो, उसको दिखाओ मेरा ऐड, ठीक है। यहाँ पे सिमिलर टू एडवर्टाइज प्रोडक्ट, मतलब आप जो एडवर्टाइज कर रहे हैं प्रोडक्ट को, सोचिए आप वाटर बॉटल का एडवर्टाइज कर रहे हैं, आपसे रिलेटेड जो कंपटीटर है उसके लिस्टिंग में अगर कोई आया है लेकिन परचेस नहीं किया है तो उसको भी टारगेट करो, तो ये भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे जो मेन चीज है, हम लोग अगर देखेंगे व्यूज रिमार्केटिंग हम लोगों ने देखा क्या है, परचेस रिमार्केटिंग क्या है। परचेस रिमार्केटिंग मतलब यहाँ पे कोई आपका प्रोडक्ट को खरीदा है, आप फिर से वो एड शो करते हैं। जैसे कोलगेट का हम लोग बात करते हैं, आपका टूथपेस्ट टूथपेस्ट सोचिए 10 दिन रन होता है, उसके बाद खत्म हो जाता है। तो आप ये ऐसा सिलेक्ट कर सकते हैं कि लास्ट 7 दिनों में या लास्ट 14 दिनों में जितने लोग मेरा टूथपेस्ट खरीदा है उसको फिर से मेरा टूथपेस्ट शो करो, ताकि उनको ये पता चले कि जब उनका खत्म हो जाए तो उनका मेरे ही खरीदना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लास्ट 365 डेज तक टारगेट कर सकते हैं, मतलब एक साल के अंदर जितने भी आपके रिपीट परचेज है, हाँ, जितने कस्टमर आपका प्रोडक्ट खरीदा है उन सबको फिर से आप अपना प्रोडक्ट शो कर सकते हैं। ये बहुत अच्छे से काम करता है, बहुत प्रॉफिटेबल है। अगर आप स्किन केयर में हैं, कोई आ, आपका फास्ट मूविंग जो एफएमजीसी प्रोडक्ट्स बोलते हैं हम लोग, फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स जो होता है जैसे कोलगेट वगैरह, उन सब के लिए बहुत बहुत ईजी होता है ये वाला ऐड, बहुत हेल्पफुल होता है, बहुत अच्छा रोएस देता है। और यहाँ पे रिलेटेड एडवर्टाइज प्रोडक्ट भी आप चूज कर सकते हैं, मतलब कोई आपका कंप्यूटर प्रोडक्ट का अगर खरीदा है लास्ट 365 डेज, उनको भी टारगेट कर सकते हैं। तो ये है कुछ ऑप्शन जो ऑडियंस टारगेटिंग में आता है, वीडियोस एंड कंटेक्चुअल दोनों ही आता है इसके अंदर। तो आ, ये था हम लोग का स्पॉन्सर्ड प्रोडक्ट, स्पॉन्सर्ड डिस्प्ले और स्पॉन्सर्ड ब्रांड्स। तो नेक्स्ट जो चीज आता है अभी ऑडियंस का अगर कोई भी क्वेश्चन रहेगा इसके, हाँ जी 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 जी। देखिए अभी क्या है ना, आप Amazon कस्टमर्स का जो अटेंशन स्पैन है वो बहुत कम है। मतलब वो लिस्टिंग के अंदर जाते हैं, उसको तुरंत जानकारी चाहिए, तुरंत नॉलेज चाहिए प्रोडक्ट के बारे में सब कुछ। और बहुत सारे लोग क्या करते हैं, बहुत ज्यादा टेक्स्ट लिखते हैं, पैराग्राफ पैराग्राफ लिखते हैं ऐसे जैसा, ठीक है। तो कोई भी कस्टमर पढ़ता नहीं है, मैं तो नहीं पढ़ता हूँ, ज्यादातर कस्टमर नहीं पढ़ते हैं। तो आपको हमेशा कस्टमर को आपका प्रोडक्ट का फीचर्स एंड बेनिफिट कन्वे करना है इमेजेस के दौरान। इमेजेस को कैसे आप यूज करें ताकि कस्टमर को आपका फीचर्स बेनिफिट पता चले। तो उसके लिए आपके पास क्या ऑप्शन है? ऑब्वियसली आपको बाकी इमेजेस में आप बताइए फीचर्स, आप दिखा सकते हैं लाइफस्टाइल इमेज। सोचिए आप कोई नाइफ यूज कर रहे हैं, नाइफ सेल कर रहे हैं, और आपका टारगेट ऑडियंस क्या है यहाँ पे देखिए, सोचिए आपका टारगेट ऑडियंस है मेनली हाउसवाइफ्स, ठीक है। तो आप हाउसवाइफ जैसे कोई इमेज में यूज कर सकते हैं प्रोडक्ट को यूज करते हुए। अगर आपका प्रीमियम प्रोडक्ट है तो आप कोई भी शेफ को शो कर सकते हैं प्रोडक्ट को यूज करते हुए। और सेम इमेजेस का ऑप्शन आपको आता है प्रीमियम प्लस कंटेंट में या ये प्लस कंटेंट में, जहां पे आपको और इमेजेस शो करने का ऑप्शन है। वीडियोस है, वीडियोस में भी आप और शो कर सकते हैं। ब्रांड स्टोरी है जहां पे आप और इमेजेस शो कर सकते हैं। जितना ज्यादा इमेज होगा उतना ज्यादा कन्वर्शन बढ़ेगा। क्यों कन्वर्शन बढ़ेगा? क्योंकि जितना आप शो करेंगे उतना आपका कस्टमर का एक एक क्वेश्चन सॉल्व होगा। एक कस्टमर जब लिस्टिंग के अंदर आता है उनका ध्यान में मल्टीपल क्वेश्चन होता है, और हर एक क्वेश्चन जब चेक मार्क होता है ना, तब वो जाके परचेज करता है। तो आपको वो सब क्वेश्चन का आंसर देना है इमेजेस में, तब जाके आप देखेंगे कंपैरिजन में कितना ज्यादा कन्वर्शन होता है। तो यहाँ पे जब हम लोग एड्स का बात करते हैं ना, आप ऑप्टिमाइज कर सकते हैं दो तरीके से, ठीक है। अगर मतलब दो तरीके का चीज है जो आप ऑप्टिमाइज अगर करेंगे या यूज करेंगे बहुत बेनिफिट करेगा। फर्स्ट स्प्लिट टेस्टिंग, दूसरा है जियो रैंकिंग। स्प्लिट टेस्टिंग का बात हम लोग कर देते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पे देखिए, आप जैसे यहाँ पे लिस्टिंग के अंदर जाएंगे, यहाँ पे आप ब्रांड सेक्शन में जाएंगे, जैसे यहाँ पे देखिए मैनेज एक्सपेरिमेंट्स का ऑप्शन है, ठीक है। मैनेज एक्सपेरिमेंट्स क्या है, क्योंकि देखिए आप एज अ सेलर आपको पता है कि शायद ये वाला इमेज अच्छा है, ये आप अपने हिसाब से सोच रहे हैं क्योंकि आपने शायद ज्यादा मेहनत करके वो इमेज बनाया है, तो आप बेसिकली बहुत ज्यादा फिक्स्ड है कि हाँ मैंने बहुत मेहनत किया मतलब अच्छा ही होगा, लेकिन आपको ये पता नहीं है कि कस्टमर कैसे सोच रहा है, है ना। ऐसा हो सकता है कि कस्टमर को वो इमेज उतना पसंद आया नहीं है, लेकिन वो कैसे आपको पता चलेगा। उसके लिए Amazon के पास ना बहुत सारे ऑप्शन है, जैसे split testing, manage experiments. Manage experiments में क्या-क्या कर सकते हैं आप ना, मल्टीपल स्प्लिट टेस्ट कर सकते हैं, मतलब वर्जन ई ए को वर्जन बी से कंपेयर कर सकते हैं कि कौन सा इमेज ज्यादा बेहतर है। आप सोचिए दो इमेजेस बनाए हैं, उसमें आपको पता नहीं है कौन सा अच्छा है, तो जैसे आप स्प्लिट टेस्ट रन करेंगे सोचिए दस दिन के लिए, तो उसके अंदर आपको Amazon ऐसा ऐसा डेटा पॉइंट देगा, ये पता चल जाएगा कि कौन सा इमेज में ज्यादा सेल है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग ये, ये ब्रांड्स के अंदर देखिए, इतने सारे हम लोगों ने स्केड्यूल किया था इवेंट्स को। यहाँ पे एक हम लोग का कंप्लीट हो चुका है, हम लोग डिटेल्स देखेंगे। यहाँ पे मैं आपको पहले दिखाता हूँ आप क्या-क्या एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, ठीक है। पहले तो आप ए प्लस कंटेंट को मल्टीपल टेस्ट कर सकते हैं, मतलब एक ए प्लस बना सकते हैं, दूसरा ए प्लस बना सकते हैं और टेस्ट कर सकते हैं कौन सा बेहतर है। बुलेट पॉइंट्स को टेस्ट कर सकते हैं, प्रोडक्ट इमेज को टेस्ट कर सकते हैं, product description, product title, brand story, या फिर मल्टीपल चीज एक साथ टेस्ट कर सकते हैं। जो करना उतना सही नहीं है, आपको एक एट अ टाइम करना चाहिए। ये हम लोगों ने एक टेस्ट रन किया था टाइटल का, ठीक है। और ये रन करने के बाद हम लोगों को Amazon ने बताया कि देखिए आपके पास चांस है वीक में चौबीस हजार का एक्स्ट्रा सेल लेके आने का, उसमें आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ टाइटल में कुछ कीवर्ड्स चेंज करना है ना, आप एड स्पेंड बढ़ाएंगे, कुछ नहीं करेंगे, लेकिन आपका एक प्रोडक्ट में चौबीस हजार का एक्स्ट्रा सेल आ सकता है सिर्फ टाइटल थोड़ा चेंज करने से। यहाँ पे हम लोगों ने रन किया, सॉरी ये रन किया और यहाँ पे देखिए Amazon ने बताया कि ये है वर्जन ए, ये है वर्जन बी, और वर्जन ए का देखिए इन्होंने बताया कि ये है वर्जन बी का रिजल्ट, और वर्जन बी को इन्होंने कहा कि there is fifty five seven percent probability version B is better, ठीक है। और यहाँ पे ये भी बताया कि देखिए आप यहाँ पे चौबीस हजार का एक्स्ट्रा सेल लेके आ सकते हैं। तो इस तरीके से आप मल्टीपल एट्रीब्यूट्स यहाँ पे टेस्ट कर सकते हैं जो मैनेज एक्सपेरिमेंट्स हैं। अभी हम लोग बात करते हैं आपका जियो रैंकिंग का। हम लोगों ने जियो रैंकिंग के बारे में बात किया, तो जियो रैंकिंग क्या है, ठीक है। यहाँ पे अगर आप स्क्रीन में देखेंगे ना, यहाँ पे हम लोगों ने सर्च किया था हिमालयन शिलाजीत, ठीक है। जो लोग एक्सरसाइज वगैरह करते हैं वो लोग शिलाजीत यूज करते हैं बहुत ज्यादा। यहाँ पे देखेंगे आप, हम लोगों ने सेम कीवर्ड सर्च किया, लेकिन फर्स्ट जब हम लोगों ने सर्च किया, हम लोगों ने डिलीवरी जो एड्रेस है उसको चेंज किया दिल्ली का एड्रेस। यहाँ पे देखिए ये सब प्रोडक्ट्स यहाँ पे शो कर रहे हैं। सेकंड जब हम लोगों ने सर्च किया, हम लोगों ने किया है कोलकाता का एड्रेस डाला। तो यहाँ पे आप एक चीज नोटिस करेंगे, सब कुछ सेम है, एक प्रोडक्ट यहाँ पे चेंज हो गया है। ठीक है? तो यहाँ पे क्या मालूम चलता है कि हर एक प्रोडक्ट का रैंक जो होता है, चाहे वो ऑर्गेनिक हो या एड्स का हो, वो हर एक पिन कोड के लिए अलग-अलग होता है। क्यों? क्योंकि हर एक पिन कोड में आपका डिलीवरी जी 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 जियो रैंकिंग, रीजनल रैंकिंग या लोकल रैंकिंग, ये सब हम लोग बोल सकते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि देखिए यहाँ पे क्या होता है ना, अगर जो कस्टमर है, यहाँ पे हम लोग एग्जांपल ले सकते हैं, सोचिए आप पेन खरीदने गए Amazon पे और वहाँ पे दो कंपटीटर है, कंपटीटर ए और कंपटीटर बी, ठीक है। दोनों का ही प्राइस लगभग सेम है, दोनों दिखते भी सेम है, दोनों का रिव्यूज भी अच्छा खासा है, दोनों एग्रेसिवली एड भी रन कर रहे हैं। लेकिन आप ये बताइए, आप जो कंपटीटर ए है वो है, सोचिए मैं जहां पे रहता हूं वेस्ट बंगाल में, वेस्ट बंगाल का वेयर हाउस में, कंपटीटर बी का जो प्रोडक्ट है वो रखा हुआ है सोचिए दिल्ली का कोई वेयर हाउस में, दोनों एड रन कर रहे हैं। अभी ये बताइए कि किसका एड मेरे पास जल्दी आएगा, फर्स्ट होगा जो प्रोडक्ट मेरे पास है उसका। क्यों? क्योंकि उसका डिलीवरी टाइम फास्ट होगा, क्योंकि वो ऑलरेडी मेरे पास है। चाहे प्रोडक्ट बी या कंप्यूटर बी जितना भी एग्रेसिव बिड लगा दे, उसका एड शो ही नहीं होगा, क्योंकि वो रेलेवेंट है नहीं उतना ज्यादा। तो इसको आप ना कैसे यूज कर सकते हैं, सेलर्स कैसे यूज करते हैं? सेलर जनरली क्या करते हैं ना, जियो रैंकिंग को यूज करने के लिए फर्स्ट आप अपने सीए से पूछ सकते हैं कि सीए जी मुझे ये बताइए कि जब आपने लास्ट जीएसटी रिटर्न फाइल किया था तब आपने देखा होगा कि कौन सा स्टेट में आपने सबसे ज्यादा हम लोगों ने सेल किया है। तो वो आपको बता देगा कि हाँ आपने लास्ट मंथ सबसे ज्यादा सेल इस, इस स्टेट में किया है। वो आपको तीन स्टेट बता दिया। अभी आप क्या कर सकते हैं ना, क्योंकि आपको पता है कि उस तीन स्टेट में आपका कस्टमर्स का बेस बहुत ज्यादा है, आपको नेक्स्ट चीज क्या करना है, आपको प्रोडक्ट को कस्टमर के पास पहुंचाना है, ठीक है। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, वो स्टेट्स में जहां पे आपका कस्टमर ज्यादा है, आपका प्रोडक्ट उस स्टेट्स का वेयरहाउस में रखेंगे। तो उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आपको virtual place of business register करना है उस स्टेट में, ताकि आप उस स्टेट का एफबीए वेयरहाउस यूज कर सके। नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप आपको बेसिकली आपका जो प्रोडक्ट्स को है उसको वो तीन वेयरहाउस में शिफ्ट करना है, क्योंकि आपको पता है वो तीन जगह पे आपका ऑडियंस ऑलरेडी बना हुआ है बहुत ज्यादा।
और जैसे ही आपका प्रोडक्ट्स आपका कस्टमर के पास पहुँच जाएगा ना, वहाँ पे आपका एड्स में सीपीसी कम आएगा, एकॉस कम आएगा, मतलब आप ज्यादा लोगों को ऐड दिखा सकते हैं पहले से कम खर्चे में। और क्योंकि ज्यादा लोग देखेंगे, ज्यादा लोग परचेस करेंगे, तो आपका एकॉस गिरेगा। तो अभी आपका एक प्रोडक्ट का सेलिंग करने के लिए कम खर्चा हो रहा है। तो ये चीज हर एक ब्रांड यूज करते हैं जो ज्यादा स्केल करना चाहते हैं। और अगर आपका सोचिए 10-20% से ज्यादा है स्टॉक, नॉर्मल स्टॉक, सोचिए आप महीने में 300 यूनिट बेचते हैं एक प्रोडक्ट का, और आपने भेजा, सोचिए आपके पास अगर 340 यूनिट रखा हुआ है जो लगभग 10% ज्यादा है, तो आप, आपको, आपको Amazon ज्यादा विजिबिलिटी देगा। क्यों? क्योंकि आपका आउट ऑफ स्टॉक होने का कम चांसेस है। तो आपका एड्स ज्यादा दिखेगा, आपका ऑर्गेनिक लिस्टिंग ज्यादा दिखेगा और आपका एड्स का परफॉर्मेंस भी और अच्छा होगा। तो आ, ये बेसिक कुछ चीज था ये वर्कशॉप के बारे में। मेरे ख्याल से ऑडियंस को बहुत ज्यादा क्वेश्चंस रहेगा, या आपका भी कोई क्वेश्चन है अगर, तो हम लोग उसको कवर कर सकते हैं। जी जी, तो हम लोग एक चीज़ भी कर सकते हैं, आ, आपको अगर कोई क्वेश्चन है आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं एक्टिवली आंसर करूँगा। और या फिर हम लोग बाद में एक लाइव सेशन भी कर सकते हैं जहाँ पे हम लोग पूरा क्वेश्चंस को भी आंसर कर सकते हैं। तो अभी हम लोगों ने मेन चार मैट्रिक्स देखा, और ये चार मैट्रिक्स आपको समझना है अगर आप Amazon ads में माहिर होना चाहते हैं। क्या है वो चार matrix? First CTR, then CVR, ACoS और टैकोस। ठीक है, सीटीआर मतलब कितने लोगों ने अपना एड देखा, उसमें से कितने लोगों ने क्लिक किया। सीवीआर मतलब कितने लोगों ने, कितने परसेंटेज ऑफ लोगों ने अपने लिस्टिंग के ऊपर आए थे और उसमें से परचेज किए। एकॉस मतलब कितना आपने स्पेंड किया, उसमें एडवर्टाइजिंग सेल कितना आया। टैकोस मतलब कितना आपने स्पेंड किया एड्स में, टोटल सेल कितना आया। ठीक है, अभी हम लोग मूव करेंगे। अभी देखिए जनरली क्या होता है, कोई भी जब एड शो होता है स्क्रीन के ऊपर तो उसमें ये कुछ ऐसे आपको शो होता है। ठीक है, मैं एक बार स्क्रीन में जाके आपको दिखाता हूँ। Amazon dot in open करते हैं हम लोग। फॉर एग्जाम्पल हम लोग सर्च करते हैं वही पुराना वाला एग्जाम्पल वाटर बॉटल। ओके, अभी यहाँ पे देखेंगे आप, जैसे हम लोगों ने सर्च किया, यहाँ पे आपका आ गया पहला ऐड। ठीक है, ये है ऐड, क्योंकि यहाँ पे स्पॉन्सर लिखा है। अभी क्या-क्या चीज आपको दिखाता है, देखिए इमेज दिखाता है, टाइटल, रिव्यूज, प्राइस और यहाँ पे डिलीवरी टाइम। ठीक है, अब इसको काटते हैं, अंदर जाते हैं। तो ये चीज अभी आपने देखा, ये चीज शो करता है कोई भी एड में। ठीक है, अभी एड में क्लिक आएगा कि नहीं आएगा उसके ऊपर डिपेंडेंट है क्या चीज, ये सब चीज आपका एड को इन्फ्लुएंस करेगा और कस्टमर को इन्फ्लुएंस करेगा कि वो एड के ऊपर क्लिक करेगा कि नहीं करेगा, ठीक है। और ये छह चीज सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मेन इमेज, देखिए मेन इमेज जब हम लोग बोलते हैं ना तो हम लोग बोलते हैं कि तीन सेकंड, सिर्फ तीन सेकंड के अंदर कस्टमर का ब्रेन और कस्टमर के आंख के बीच में कनेक्शन एस्टेब्लिश होना चाहिए कि प्रोडक्ट क्या है, क्या प्रॉब्लम सॉल्व करता है, कैसे उनको बेनिफिट करेंगे। अगर वो कनेक्शन और कोऑर्डिनेशन तीन सेकंड से ज्यादा होता है तो कस्टमर जनरली क्लिक नहीं करेंगे और आप वो कस्टमर को खो बैठेंगे हमेशा के लिए। तो सेकंड चीज जो होता है हम लोग का टाइटल, यहाँ पे देखेंगे आप लिखा हुआ है विजिबल टाइटल। विजिबल टाइटल क्यों लिखा हुआ है? क्योंकि आप एक चीज नोटिस करेंगे, जब आप मोबाइल में देखते हैं, ठीक है, मैं आपको स्क्रीन में भी दिखाता हूं, ठीक है। अभी हम लोग सर्च करेंगे Amazon, तो मैं बता देता हूं क्या होता है। जब आप मोबाइल में सर्च करेंगे ना तो जो प्रोडक्ट शो करेगा उसका टाइटल देखेंगे आप, पूरा टाइटल शो नहीं होता, सिर्फ एक small portion of title show होता है, बाकी वो पीछे हट जाता है, ठीक है, हिडन हो जाता है। यहाँ तक कि डेस्कटॉप में भी पूरा शो नहीं होता है, बाकी हिड हो जाता है, ठीक है। मैं आपको सर्च करके दिखाता हूँ, ठीक है। वाटर बॉटल हमने सर्च किया, देखिए ये देखिए यहाँ पे देखिए जैसे इसका है, यहाँ पे सोलारा से स्टार्ट हुआ, यहाँ पे जिम बॉटल तक आया है। यहाँ पे और भी टाइटल का थोड़ा और वर्ड्स है, थोड़ा और लेटर्स है जो यहाँ पे आ नहीं रहा है। तो क्या होता है ना, जनरली डेस्कटॉप में आपका अराउंड 120 कैरेक्टर शो होता है और एक टाइटल में लगभग 200 कैरेक्टर्स होता है, तो बाकी कैरेक्टर्स कहाँ गया, वो नहीं शो करता है, उसके लिए आपको क्लिक करना पड़ता है। यहाँ तक कि मोबाइल में जैसे हम लोग बात करते हैं ना, मैं मोबाइल व्यू ओपन करता हूँ यहाँ पे, तो मोबाइल में सिर्फ 79 से 80 कैरेक्टर शो करता है, बाकी शो ही नहीं करता है, ठीक है। यहाँ पे मैं मोबाइल व्यू में जाऊंगा, एक बार रिफ्रेश करूंगा, तो यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे। अभी ये देखिए, यहाँ पे देखिए मोबाइल में आपका और छोटा हो गया टाइटल, बाकी जो टाइटल का पोर्शंस है वो शो ही नहीं कर रहा है, ठीक है। हर एक में देखिए टाइटल और छोटा हो गया, टाइटल और छोटा हो गया ना। तो मोबाइल में अराउंड 80 कैरेक्टर शो होता है, जहां पे डेस्कटॉप में अराउंड 120 कैरेक्टर। तो जब आप ये प्रोडक्ट सेल करेंगे तो आपको ये मेक श्योर करना है आपका प्रोडक्ट का जो यूनिक सेलिंग पॉइंट्स है वो ये 80 कैरेक्टर्स के अंदर रहे। क्यों? क्योंकि आप एक चीज नोटिस करेंगे, मोर देन अभी 70 से 80% से ज्यादा कस्टमर्स मोबाइल से खरीदते हैं, तो उनके पास पहुंचने के लिए आपको मोबाइल के हिसाब से ऑप्टिमाइज करना होगा हर एक चीज। तो यहाँ पे टाइटल आपको हमेशा वही देखना है। दूसरा जो तीसरा चीज है, number of reviews and rating. एक प्रोडक्ट में ना भरोसा क्या बिल्ड करता है, भरोसा बिल्ड होता है कस्टमर का रिव्यूज देख के। अगर प्रोडक्ट में रिव्यूज नहीं है, आपको याद है कि आप कब जाके लास्ट टाइम ऐसा प्रोडक्ट परचेज किए थे जिसमें रिव्यूज है नहीं?
नहीं किए थे ना। तो ऐसा ही होता है, जब रिव्यूज नहीं रहता सेल भी गिर जाता है। तो रिव्यूज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, रिव्यूज और rating. Next fourth point, coupons and deals. अभी हम लोग का इंडियन का साइकोलॉजी ऐसा है ना कि जिस पे भी डील लिखा हुआ है या फिर लिमिटेड टाइम डील लिखा हुआ है या लाइटनिंग डील लिखा हुआ है, हम लोग जाके तुरंत क्लिक करते हैं क्योंकि डिस्काउंट मिलने वाला है ना। तो ऐसे कूपन्स किसी भी लिस्टिंग के ऊपर अगर रन होता है उसमें क्लिक्स ज्यादा मिलता है, उसका एड्स को क्लिक्स ज्यादा मिलता है। तो आप कोई भी कूपन रन कर सकते हैं, पांच रुपए ऑफ, दस रुपए ऑफ, ऐसे रन कर सकते हैं ताकि आपको विजिबिलिटी ज्यादा मिले। फिफ्थ आता है प्राइस। प्रोडक्ट का प्राइस कितना है वो डिपेंड करेगा कि कस्टमर क्लिक करेंगे ऐड के ऊपर कि नहीं करेंगे ना। जो लास्ट पॉइंट आता है डिलीवरी टाइम, क्योंकि आप प्रीपे करने वाले हैं, आप पहले पैसा देने वाले हैं, और अगर आप पहले पैसा देने वाले हैं तो आप ऑब्वियसली चाहेंगे कि आपका प्रोडक्ट जितना जल्दी डिलीवर हो सके आपके पास। तो इसीलिए यह है छठा पॉइंट, छठा पॉइंट जो आपको बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी हम लोगों ने देखा सीटीआर क्या है, सीवीआर क्या है ना। तो ये दो मैट्रिक्स के ऊपर डिपेंड करके आप पूरा एडवर्टाइजिंग का डिसीजन ले सकते हैं। कैसे? यहाँ पे देखेंगे आप, इसको हम लोग बोलते हैं एड परफॉर्मेंस मैट्रिक्स टेबल। ये टू बाई टू मैट्रिक टेबल है। यहाँ पे आप देखेंगे चार बॉक्स बना हुआ है, ठीक है। ये एक बॉक्स हुआ पर्पल कलर का, ये एक येलो कलर का, ये दूसरा येलो कलर का, ये एक लाइट पर्पल कलर का ना। अब यहाँ पे हर एक के ऊपर देखिए लिखा हुआ है। अब ये फर्स्ट बॉक्स में देखिए, फर्स्ट बॉक्स में अगर आपका हाई कन्वर्जन रेट है और हाई सीटीआर है, मतलब आपको क्लिक्स भी मिल रहा है, कन्वर्जन भी हो रहा है, मतलब परचेज भी हो रहा है, तो आपको आना है ये वाला बॉक्स देखना है। क्या है? Profitable ads, no change needed, scale ads, मतलब आपको कोई चेंज करने का जरूरत नहीं, क्योंकि आपको ऑब्वियसली सीटीआर ऊपर है, सीटीआर अच्छा जा रहा है, कन्वर्जन रेट भी अच्छा जा रहा है, तो आपको कुछ भी करने का जरूरत है नहीं, ठीक है। यहाँ पे आ जाइए, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हाई सीटीआर मतलब आपका क्लिक थ्रू रेट अच्छा आ रहा है, एड्स में क्लिक अच्छा है, लेकिन कन्वर्जन रेट लो है, लो कन्वर्जन रेट मतलब परचेज कम हो रहा है। तब आपको क्या करना है? तब आपको इमेजेस के ऊपर काम करना है, आपका प्रोडक्ट वीडियो के ऊपर काम करना है, ए प्लस कंटेंट या प्रीमियम ए प्लस कंटेंट के ऊपर काम करना है, फर्स्ट पेज रिव्यूज जो आपका प्रोडक्ट लिस्टिंग में शो करता है उसके ऊपर काम करना है, और क्वेश्चन एंड आंसर सेक्शन के ऊपर काम करना है ना। अभी यहाँ पे अगर आपका सीटीआर लो है और कन्वर्जन रेट हाई है, मतलब एड्स में क्लिक आ रहा है लेकिन आपका कन्वर्जन रेट अच्छा खासा है, परचेज हो रहा है, तो आपको क्या करना है? तो देखिए यहाँ पे वर्क ऑन मेन इमेज, क्योंकि आपका सिर्फ एड में क्लिक नहीं आ रहा है, उसको आपको बढ़ाना है, क्योंकि आपको पता है आपका लिस्टिंग में जब कस्टमर आ जाएंगे वो खरीदेंगे ही। तो यहाँ पे देखिए work on main image, work in reviews, ratings and relevance. यहाँ पे आपको वो सब चीज के ऊपर काम करना है जो अभी हम लोगों ने लास्ट स्लाइड में देखा, जो सिक्स पॉइंट्स हम लोगों ने देखा। अब यहाँ पे लास्ट बॉक्स पे आ जाता है। लास्ट बॉक्स मतलब आपका देखिए कन्वर्जन रेट भी लो है, आपका कन्वर्जन रेट भी लो है, क्लिक थ्रू रेट भी लो है, मतलब पूरा लिस्टिंग के ऊपर काम करना है या फिर आपका प्रोडक्ट सिलेक्शन गलत है। तो इसका आप एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसी के ऊपर आप पूरा डिपेंड करके डिसीजन ले सकते हैं ना। तो अभी हम लोग क्या करेंगे ना, डायरेक्ट जाके आ, कुछ एड्स लाइव क्रिएट करेंगे, ठीक है, ताकि आप लोगों को आइडिया हो कि एड्स कैसे क्रिएट करते हैं।
हम लोगों ने स्पॉन्सर्ड प्रोडक्ट्स ऑलरेडी देख लिया जब हम लोग कीवर्ड टारगेटिंग, प्रोडक्ट टारगेटिंग और ऑटोमेटिक टारगेटिंग एक्सप्लेन कर रहे थे। तो अभी हम लोग स्पॉन्सर्ड ब्रांड्स में जाएंगे, स्पॉन्सर्ड डिस्प्ले में जाएंगे ताकि हम लोग समझ सकें। देखिए यहाँ पे कैंपेन नेम आप कुछ भी डाल सकते हैं जो आपका नेम है। जनरली हम लोग प्रोडक्ट का नेम डालते हैं, जो मैच टाइप यूज करे, जो एड टाइप यूज करे वो डालते हैं, कौन सा टारगेटिंग यूज करे वो डालते हैं। यहाँ पे पोर्टफोलियो क्या है, मतलब अगर सोचिए एक प्रोडक्ट है उसका मल्टीपल कैंपेन्स आप क्रिएट करें 10-12, ठीक है, तो वो 10-12 कैंपेन्स को आप एक पोर्टफोलियो या एक ग्रुप में डाल सकते हैं और उस ग्रुप का नाम आपका प्रोडक्ट नेम के हिसाब से डाल सकते हैं, ताकि आपको एक ऑर्गेनाइज्ड वे में आप देख सके सब कुछ, ठीक है। यहाँ पे आप स्टार्ट डेट डालते हैं, एंड डेट डालते हैं। जनरली हम लोग जब कैंपेन क्रिएट करते हैं उसमें कोई एंड डेट नहीं रहता अनटिल एंड अनलेस आप एक कैंपेन क्रिएट करें सिर्फ स्पेसिफिक टाइम के लिए, जब ऐसा जैसे हो सकता है कोई सेल के लिए या ऐसा कुछ बिग बिलियन डेज या ग्रेट इंडिया सेल, ऐसे इस टाइम के लिए। यहाँ पे बजट आप सेट कर सकते हैं, डेली बजट, और यहाँ पे आ सकते हैं गोल्स में। अभी देखिए जैसे हम लोग गोल्स का बात करते हैं ना, यहाँ पे हम लोगों ने बात किया था सीपीसी कैंपेन, वीसीपीएम कैंपेन्स का ना। यहाँ पे देखिए वही शो कर रहा है आपका स्पॉन्सर ब्रांड्स में सीपीसी, मतलब यहाँ पे कॉस्ट पर क्लिक, यहाँ पे Amazon बोल रहा है आप चूज कीजिए कोई एक कॉस्ट टाइप। जहां पे यहाँ पे ड्राइव पेज विजिट करेंगे तो कॉस्ट पर क्लिक होगा, यहाँ पे ग्रो ब्रांड इंप्रेशन करेंगे तो यहाँ पे वीसीपीएम होगा, मतलब तो 1000 इंप्रेशन के ऊपर चार्ज करेगा। यहाँ पे बिडिंग, बिडिंग देखिए ऑटोमेटेड बिडिंग, इसको हम लोग अगर करेंगे यहाँ पे आप चेंज कर सकते हैं प्लेसमेंट्स को, मतलब आप बिड कर सकते हैं और बोल सकते हैं कि मैं 10% ज्यादा पे करना चाहता हूं लेकिन वो प्लेसमेंट मुझे चाहिए। ऐसा हो सकता है कि कोई कोई सिनेरियो में दूसरा एक कंप्यूटर है जो आपसे ज्यादा बिड कर रहा है, तो आप Amazon को बोल सकते हैं मेरा जो करंट बिड है उससे मैं 10% ज्यादा भी पे कर सकता हूं अगर मौका मिले तो। तो अगर आपका एड शो करना रहेगा तो Amazon आपसे 10% ज्यादा चार्ज करेगा लेकिन आपका एड शो करेगा। अब यहाँ पे आ जाइए, यहाँ पे स्पॉन्सर ब्रांड्स के अंदर देखिए तीन तरीके का ऑप्शंस आपको मिलता है। प्रोडक्ट कलेक्शन, अभी प्रोडक्ट कलेक्शन जैसे हम लोग क्रिएट करते हैं, देखिए ये कैसे दिखता है। देखिए यहाँ पे हम लोग प्रोडक्ट सिलेक्ट करेंगे, तीन प्रोडक्ट आपको सिलेक्ट करना होता है और यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन है, स्टोर ऑन Amazon और न्यू लैंडिंग पेज। यहाँ पे Amazon स्टोर के ऊपर आप भेज सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये है आपका स्टोर, आप चूज कर सकते हैं, आपका होम पेज आप चूज कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे आप नीचे आएंगे देखेंगे ये ऐड कैसे दिखता है, यहाँ पे शो करेगा। यहाँ पे आप इमेजेस हम लोग सिलेक्ट कर सकते हैं। देखिए ये इस तरीके का आपका ऐड दिखता है, ठीक है। ये हुआ मोबाइल्स में, ये देखिए ये हुआ डेस्कटॉप में, इस तरीके का आपका एड्स दिखता है। अभी क्या और चीज है यहाँ पे देखिए, देख लेते हैं।
यहाँ पे देखिए अभी आप चूज कर सकते हैं कीवर्ड टारगेटिंग, प्रोडक्ट टारगेटिंग। ये आपको पता ही है कीवर्ड टारगेटिंग मतलब क्या है, जहाँ पे आप कीवर्ड्स डालते हैं और आपका एड शो होगा तभी जब कोई कीवर्ड सर्च करेगा। प्रोडक्ट टारगेटिंग मतलब जब कोई प्रोडक्ट आपका दिखाएगा तो प्रोडक्ट के अंदर जब कंप्यूटर का प्रोडक्ट दिखाएगा, प्रोडक्ट के अंदर आपका एड दिखाएगा जो हम लोगों ने चेक किया था। यहाँ पे आप प्रोडक्ट टारगेटिंग में कैटेगरी भी सिलेक्ट कर सकते हैं कि उस कैटेगरी में जितने प्रोडक्ट्स हैं उसकी प्रोडक्ट लिस्टिंग में आपका शो करेगा, या फिर आप इंडिविजुअल प्रोडक्ट्स भी सिलेक्ट कर सकते हैं जहाँ पे Amazon भी ऑब्वियसली कुछ सजेस्ट करता है, या फिर आप खुद यहाँ पे लिस्ट एंटर कर सकते हैं। और यहाँ पे एक चीज यहाँ पे है, आप ऐसे प्रोडक्ट्स या ब्रांड नेम का भी नाम डाल सकते हैं जिसमें आपका एड्स शो नहीं करेगा। आप Amazon को बोल सकते हैं कि इस चीज के ऊपर मेरा एड शो मत करो, ठीक है। और इस ये हो गया आपका ब्रांड एड्स का प्रोडक्ट कलेक्शन। दूसरा है स्टोर स्पॉटलाइट, ये देख लेते हैं ये कैसा दिखता है। यहाँ पे आप क्या करेंगे ना, यहाँ पे आपको सिर्फ एक स्टोर सिलेक्ट कर सकते हैं, स्टोर का मेन पेज, जहाँ पे लास्ट एड में हम लोग स्टोर का सब पेज भी क्रिएट चूज कर सकते थे, लेकिन इसमें सिर्फ आपका स्टोर पेज तक ही जाएगा। यहाँ पे भी दो ऑप्शन है, कीवर्ड टारगेटिंग, प्रोडक्ट टारगेटिंग, और यहाँ पे सेम ऑप्शन है। ये कैसे दिखता है, यहाँ पे नीचे आ जाएंगे, ये देखिए ये सेम ही दिखता है, थोड़ा अलग दिखता है लेकिन लगभग सेम ही है। ये चारों जगह आता है, देखिए चारों डिफरेंट टाइप से क्या शो होता है, ये देखिए ऐसे ऐसे ऐसे, और लास्ट है ये वाला, ठीक है। अभी हम लोग लास्ट ऑप्शन जाएंगे जो है वीडियो एड्स। वीडियो एड्स मैंने आप लोगों को दिखाया था कि वीडियो एड्स कैसा दिखता है। यहाँ पे देखिए वीडियो एड्स आप दो जगह भेज सकते हैं, मतलब जो ट्रैफिक आ रहा है वीडियो एड्स देखने के बाद वो आप दो जगह भेज सकते हैं, या तो आपके Amazon स्टोर पेज पे या फिर Amazon स्टोर पेज के अंदर सब पेज जो रहता है उसके पास, ठीक है। अगर आपको देखना है कि Amazon स्टोर पेज कैसा दिखता है, मैं आपको अभी दिखाता हूँ। ये देखिए ये एक प्रोडक्ट है, यहाँ पे जैसे मैं क्लिक करूंगा इसका स्टोर पेज में चला जाऊंगा। स्टोर पेज बेसिकली वेबसाइट जैसा रहता है। ये है होम पेज और ये है सब पेज, ये है पेजेस। तो आप या तो होम पेज में ट्रैफिक भेज सकते हैं या तो सब पेज में भेज सकते हैं। जो लास्ट एड टाइप हम लोगों ने देखा था स्टोर स्पॉटलाइट, वहां पे सिर्फ होम पेज पे ही भेज सकते हैं। जहां पे वीडियो एड्स आप होम पेज पे भी भेज सकते हैं या तो सब पेज में भी भेज सकते हैं, या फिर आप डायरेक्ट प्रोडक्ट के लिस्टिंग पेज पे भी भेज सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे हम लोग एक वीडियो एड्स कैसा दिखता है, यहाँ पे दो टारगेटिंग ऑप्शन है। आप कीवर्ड अगर सर्च करेगा कोई आपका एड शो होगा, या प्रोडक्ट तो प्रोडक्ट लिस्टिंग के अंदर आपका वीडियो शो होगा। यहाँ पे हम लोग पहले तो वीडियो सिलेक्ट कर लेते हैं ताकि आप लोगों को दिखाई दे कि कैसा लगता है।
तो देखिए कुछ इस तरीके का ऐड दिखता है आपका, ठीक है। ये होता है आपका, ये होता है, ठीक है। तो ये हुआ जनरली स्पॉन्सर्ड ब्रांड एड्स कैसा होता है। अभी हम लोग बाहर जाएँगे और देखेंगे एक बार स्पॉन्सर्ड डिस्प्ले, क्योंकि स्पॉन्सर्ड डिस्प्ले में तेरह से चौदह डिफरेंट टाइप ऑफ एड्स है जो आपको देखना बहुत जरूरी है। यहाँ पे same campaign name, portfolio, budget जो हम लोगों ने पहले डिस्कस किया। यहाँ पे देखिए तीन तरीके का है, एक रीच जहाँ पे वीसीपीएम है कॉस्ट टाइप, पेज विजिट जहाँ पे सीपीसी है कॉस्ट टाइप, सीपीसी कॉस्ट टाइप है, और कन्वर्जन जहाँ पे जो कैंपेन होगा वो आ, आपका कन्वर्जन की तरफ भी ज्यादा फोकस्ड होगा, वो भी सीपीसी फोकस्ड है, मतलब कॉस्ट टाइप सीपीसी। यहाँ पे देखिए दो तरीके का फॉर्मेट आता है, एक इमेज एक वीडियो, लेकिन एक एक के अंदर और डिफरेंट टाइप ऑफ एड्स है जो हम लोग जाके देखेंगे। अगर हम लोग इमेज सेलेक्ट करते हैं फर्स्ट, ठीक है, यहाँ पे हम लोग कुछ प्रोडक्ट्स ले लेंगे जिसका एड हम लोग शो करना चाहते हैं। यहाँ पे टारगेटिंग देखिए, कंटेक्सुअल टारगेटिंग क्या है? कंटेक्सुअल टारगेटिंग मतलब प्रोडक्ट टारगेटिंग। प्रोडक्ट टारगेटिंग का दूसरा नाम कंटेक्सुअल टारगेटिंग है, जो Amazon थोड़ा फैंसी वे में यहाँ पे पूछ रहा है। दूसरा ऑडियंस, जो बहुत हल्ला मचाने वाला चीज है, हम लोग थोड़ी देर बाद डिस्कस करेंगे। तो हम लोगों ने पहले इमेज सेलेक्ट किया, प्रोडक्ट सेलेक्ट किया, कंटेक्सुअल टारगेटिंग मतलब प्रोडक्ट टारगेटिंग सेलेक्ट किया। उसके बाद देखिए इतने तरीके का एड्स आपको शो करता है। देखिए यहाँ पे कितने तरीके का एड्स है स्पॉन्सर डिस्प्ले इमेजेस में, ठीक है, बारह तरीके का एड्स आता है, ठीक है, देख पा रहे हैं आप, बारह तरीके का। यहाँ पे अगर हम लोग वीडियो सिलेक्ट करते हैं, हम लोग ऑडियंस टारगेटिंग के बाद में आएँगे क्योंकि वो वीडियो में भी है, इमेज में भी है, ठीक है। वीडियो में जैसे हम लोग जाते हैं, यहाँ पे सोचिए वीडियो हम लोग सिलेक्ट करेंगे एक, देखिए आपका वीडियो एड कैसे कैसे दिखता है। ऐसे होता है आपका वीडियो एड, तीन वो तरीके का होता है, ये होता है दूसरा, ये होता है थर्ड। ये देखिए तीन तरीके का आपका वीडियो एड्स में आ गया। अभी जैसे हम लोग ऑडियंस टारगेटिंग के बारे में डिस्कस करते हैं, ठीक है, ऑडियंस टारगेटिंग में जैसे हम लोग जाएँगे, यहाँ पे देखिए तीन ऑप्शन आ जाता है आपको चूज करने के लिए। पहला हुआ Amazon ऑडियंस। Amazon ऑडियंस थोड़ा बहुत फेसबुक का रिटारगेटिंग या सॉरी फेसबुक का टारगेटिंग जैसा है, जहां पे आप ऑडियंस का डेमोग्राफिक्स वाइज, इनकम वाइज या इंटरेस्ट वाइज चूज कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे देखिए लाइफस्टाइल चूज कर सकते हैं, इंटरेस्ट बेस्ड चूज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे हम लोग बेबी प्रोडक्ट्स सेलेक्ट करते हैं, जिन लोगों ने इंटरेस्ट है बेबी प्रोडक्ट्स में, इसको हम लोग, ये ऑडियंस बहुत छोटा है, ग्रॉसरी में इंटरेस्ट है जिनका, वो भी सिलेक्ट कर सकते हैं। हम लोग को बिड देना होगा एक मिनिमम बिड दस रुपए का।
और इसके बाद यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पे ऑडियंस साइज भी दिखाएगा कितना बड़ा साइज है। ये जनरली बहुत ब्रॉड जाता है, तो टॉप ऑफ द फनल के लिए बहुत ज्यादा यूज हो सकता है। तो ये हुआ आपका Amazon ऑडियंस का चीज, ठीक है। यहाँ पे जो दूसरा है वो है व्यूज रिमार्केटिंग। व्यूज रिमार्केटिंग क्या है, देखिए व्यूज रिमार्केटिंग मतलब सोचिए 10 कस्टमर्स आपके लिस्टिंग के अंदर गए, लेकिन उसमें से सिर्फ एक कस्टमर ने परचेज किया, बाकी 9 परचेज नहीं किया, चला गया। तो बाकी जो 9 परचेज नहीं किया उनको आप अपना एड शो कर सकते हैं। वो कैसे कर सकते हैं, वो जब आप व्यूज रिमार्केटिंग चूज करेंगे तब शो कर सकते हैं। यहाँ पे व्यूज रिमार्केटिंग में देखिए, जैसे हम लोगों ने व्यूज रिमार्केटिंग चूज किया, यहाँ पे देखिए आपको लुक बैक विंडो, मतलब कस्टमर लास्ट 7 दिन में परचेज नहीं किया तो टारगेट कर सकते हैं, लास्ट 14 दिन में, लास्ट 30 डेज में, लास्ट 90 डेज में, 90 दिन तक आप उनको टारगेट कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन है आपके पास, एक फॉर एडवर्टाइज प्रोडक्ट, मतलब कोई कस्टमर अगर आपके ऐसे प्रोडक्ट के ऊपर आए थे और परचेस नहीं किए थे जिसके ऊपर आप एड रन कर रहे थे, एडवर्टाइज्ड मतलब एडवर्टाइज कर रहे थे। दूसरा सिमिलर टू एडवर्टाइज, मतलब आपके जैसे कंपटीटर का या आपका कंपटीटर का प्रोडक्ट जिसके ऊपर एड चल रहा था उनके ऊपर कस्टमर आया लेकिन परचेस नहीं किया, उनको भी आप टारगेट कर सकते हैं। तो ये हुआ आपका व्यूज रिमार्केटिंग। दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट है परचेज रिमार्केटिंग। परचेज रिमार्केटिंग जैसे हम लोगों ने सिलेक्ट किया, सेम ऑप्शन आता है आपको एडवर्टाइज प्रोडक्ट, मतलब कस्टमर ने अगर आपके कोई भी प्रोडक्ट के ऊपर क्लिक किया जिसके ऊपर एड रन हो रहा था, लेकिन ये वाला जो परचेज रिमार्केटिंग है मतलब इन्होंने परचेज भी किया है, ठीक है। तो जो कोई भी कस्टमर आपके प्रोडक्ट को पहले परचेज कर चुके हैं उनको आप अपना प्रोडक्ट शो कर सकते हैं। दूसरा यहाँ पे देखिए रिलेटेड एडवर्टाइज प्रोडक्ट, मतलब कंप्यूटर का प्रोडक्ट को अगर परचेज किया उनको भी अपना प्रोडक्ट शो कर सकते हैं। और यहाँ पे लुक बैक देखिए लास्ट 365, मतलब लास्ट एक साल में जितने भी लोग आपके प्रोडक्ट परचेज किया उनको आप दोबारा आपका प्रोडक्ट दिखा सकते हैं। अगर आप कोलगेट बेच रहे हैं या फिर कोई भी फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड बेच रहे हैं जो हर एक हफ्ता में खत्म हो जाता है या हर एक महीने में खत्म हो जाता है, उनके लिए ये बहुत अच्छे से काम करता है, क्योंकि तब जब पहले ही खत्म होने वाला रहता है उससे पहले आपका एड उनके पास पहुंच जाता है। तो ये हुआ आपका व्यूज मार्केटिंग। अब बाकी एड तो सेम ही है। दूसरा आप जाएंगे और लॉन्च कैंपेन क्रिएट कर देंगे, आपका कैंपेन लॉन्च हो जाएगा। तो ये ऐसे होता है आपका कैंपेन के अंदर का चीज। जैसे हम लोगों ने देखा sponsored products, sponsored brands, sponsored display. तो अभी हम लोग क्या करेंगे, अगर आप थोड़े एडवांस सेलर हैं और इससे ज्यादा नॉलेज चाहते हैं तो आप एक काम कर सकते हैं, आप हम लोग का वेबसाइट में जा सकते हैं Regro Media डॉट कॉम। वहां पे अगर आप जाएंगे तो यहाँ पे देखेंगे आप, आप जैसे नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे थोड़ा, यहाँ पे जैसे आप आएंगे, यहाँ पे देखिए सारे प्रीमियम कोर्सेज जितने हम लोग थे, जितने भी कोर्सेज हम लोग थे एडवर्टाइजिंग के ऊपर, सब हम लोग फ्री कर चुके हैं। किसी भी हम, हम लोग अभी कोई भी कोर्स बेचते नहीं है, सब फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो यहाँ पे आप आ सकते हैं स्क्रॉल डाउन करके, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके आ सकते हैं और get all courses for free में क्लिक कर सकते हैं। और जितने भी कोर्सेज थे हम लोग का सब अभी फ्री है, चाहे वो मास्टरमाइंड सेशन रिकॉर्डिंग हो, क्लिक्स टू कन्वर्जन कोर्स हो, एसईओ का कोर्स हो, या एडवर्टाइजिंग का सबसे जो प्रीमियम कोर्स था हम लोग का वो हो, या फिर प्राइवेट लेवल मशीन्स, या कुछ भी कोर्स है, बिगिनर टू एडवांस पीपीसी या रिव्यू ऑटोमेशन कोर्स, यहाँ पे आके आप उस कोर्स को फ्रीली एक्सेस कर सकते हैं कभी भी। सब कोर्सेज फ्री टू एक्सेस हैं। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, अभी हम लोग जाएंगे और देखेंगे कि कैंपेन्स जो हम लोग क्रिएट करते हैं वो हम लोग एक एसओपी को मेंटेन करके क्रिएट करते हैं। मतलब आप अगर एक कैंपेन क्रिएट करेंगे उसके पीछे गोल क्या है, और गोल अगर अचीव होगा तो क्या ऐसा मैट्रिक्स है जिसको देख के आप बोल सकते हैं कि आपका गोल अचीव हो रहा है। अगर कैंपेन अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है तो कब उसको ऑप्टिमाइज करना है, और ऑप्टिमाइज अगर करना है कैसे करना है, कितने टाइम फ्रेम में करना है, पूरा एसओपी के ऊपर अभी हम लोग जाएंगे और देखेंगे। तो चलिए अभी मैं आपको एसओपी शो करता हूं हम लोग का जो है। अभी एसओपी में क्या है देखिए, यहाँ पे आपको एग्जैक्टली मिलेगा कि कौन सा कैंपेन क्रिएट करना है, क्यों क्रिएट करना है, क्या गोल रहेगा उस कैंपेन का, कैंपेन का नेमिंग कैसे होगा, कैसे कैसे और कब कब ऑप्टिमाइज करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कुछ कॉलम्स में अगर आपको बताऊं, यहाँ पे कैंपेन्स, कैंपेन मतलब कैंपेन क्या है, ठीक है, पर्पस मतलब क्यों आप कैंपेन क्रिएट कर रहे हैं, टारगेट क्या होगा कैंपेन का, और वहां पे जो कीवर्ड यूज करेंगे या फिर जो प्रोडक्ट टारगेट करेंगे, जैसे कि आपने देखा कीवर्ड टारगेटिंग, प्रोडक्ट टारगेटिंग, वो कहां से आएगा, क्या मैट्रिक्स है जो आपको देखना है। अगर आप कैंपेन के ऊपर कोई भी डिसीजन लेंगे तो क्या मैट्रिक्स है उसको देखना है, क्योंकि हर एक कैंपेन का अलग-अलग मैट्रिक्स होता है डिपेंडिंग ऑन उसका गोल क्या है। अभी टारगेट मैट्रिक क्या है, मतलब कैंपेन का जो गोल है उसका टारगेट आप क्या सेट कर रहे हैं, क्योंकि हर एक कैंपेन का अलग रहता है। अभी फ्रीक्वेंसी ऑफ बिड एडजस्टमेंट, जब आप ऑप्टिमाइज करेंगे उसका फ्रीक्वेंसी कितना होना चाहिए। अब उसके बाद जो सबसिक्वेंट ऑप्टिमाइजेशन होगा वो उसमें आप क्या ऑप्टिमाइज करेंगे, कब करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जैसे फर्स्ट हम लोग आते हैं, फर्स्ट कैंपेन टाइप है वो है automatic sponsor products camp ads. यहाँ पे ऑटो मतलब ऑटोमेटिक, ठीक है। नेमिंग कैसे होता है देखिए, नेमिंग ऐसे होता है, आइटम मतलब प्रोडक्ट का जो नेम रहेगा वो सामने आएगा, उसके बाद S P A sponsor product ads, उसके बाद ऑटोमेटिक, that means हम लोग ऑटोमेटिक कर रहे हैं। एस टी डिस्कवरी मतलब search term discovery, search term discovery मतलब जो कीवर्ड हम लोग डिस्कवर करेंगे। ये कैंपेन का मकसद ये है कि और कीवर्ड्स ढूंढेगा हम लोगों के लिए जो अपना प्रोडक्ट्स में हम लोग बाद में यूज कर सकते हैं।
तो यहाँ पे क्लोज मतलब ये क्लोज मैच ऑटोमेटिक का चार टारगेटिंग होता है, close match, loose match, substitute and complements ना। तो ये क्लोज मैच है, ठीक है। यहाँ पे पर्पस क्या है, देखिए पर्पस है कीवर्ड हार्वेस्टिंग, हम लोग को कीवर्ड ढूंढना है। टारगेट क्या है, to gather maximum search term with more than three orders. जितने भी कीवर्ड्स में तीन से ज्यादा ऑर्डर है उसको हम लोग को निकालना है, निकाल के हम लोग दूसरे कैंपेन क्रिएट करेंगे। यहाँ पे आपको मैट्रिक्स क्या इवैल्यूएट करना है वो है ACoS and wasted wasteful clicks, मतलब जो क्लिक्स एक्स्ट्रा जा रहा है जिसमें कोई कन्वर्जन नहीं आ रहा उसको देखना है। ऑप्टिमाइज कब करना है, अगर आपको बाहर जा रहा है, ज्यादा स्पेंड हो रहा है, आपको बिड चेंज करना है, बजट कम करना है, वो कब करना है, टेन टू फिफ्टीन डेज के अंदर, ठीक है। अभी देखिए सेम जो मैंने बताया चार मैच टाइप्स होता है, टारगेटिंग होता है, लूज मैच, सब्स्टिट्यूट, कॉम्प्लीमेंट और, और क्लोज मैच। क्लोज मैच को मैंने बता दिया। इस तरीके के सेम हम लोग लूज मैच के लिए करेंगे, सब्स्टिट्यूट के लिए करेंगे, कॉम्प्लीमेंट के लिए करेंगे। लेकिन सब्स्टिट्यूट और कॉम्प्लीमेंट जो है वो ज्यादातर प्रोडक्ट टारगेटिंग को फोकस करता है। मतलब जितने भी कैंपेन आप रन करेंगे सब्स्टिट्यूट कॉम्प्लीमेंट्स में, उसमें ज्यादातर प्रोडक्ट टारगेट होगा, ना तो कीवर्ड। तो यहाँ पे देखिए इसका टारगेट क्या है, जो हम लोग को टारगेट है इसमें पर्पस है उसमें ए साइन हार्वेस्ट करेंगे, मतलब और कंपटीटर्स का प्रोडक्ट मिलेगा जो हम लोगों के लिए अच्छा परफॉर्म कर रहा है, जिसमें अपना एड्स अच्छा परफॉर्म कर रहा है, ठीक है। उसमें क्या है, सेम हम लोग को गैदर करना है ऐसे प्रोडक्ट्स जिसमें तीन से ज्यादा ऑर्डर आया है, और ऑप्टिमाइजेशन विंडो भी सेम है, ठीक है। अभी सब्सिक्वेंट जो एडजस्टमेंट है, मतलब फर्स्ट टेन टू फिफ्टीन डेज बाद जो एडजस्टमेंट करेंगे उसमें क्या है, जैसे मैंने दिखाया था वहां पे जाके आप एक एक कैंपेन के अंदर नेगेटिव टारगेट कर सकते हैं। मतलब आप Amazon को बोल सकते हैं देखिए ये कीवर्ड है जिसके मैं चाहता हूं आप मेरा एड शो ही मत करें, क्योंकि ऑटोमेटिक टारगेटिंग तो बहुत सारे प्रोडक्ट्स के लिए शो करेगा, कीवर्ड्स के लिए शो करेगा, कुछ शायद रेलेवेंट ना हो, कुछ शायद रेलेवेंट हो। जो रेलेवेंट ना हो उसको लेके आप नेगेटिव टारगेट कर सकते हैं। नेगेटिव टारगेट मतलब आप Amazon को बोल रहे हैं कि Amazon इस कीवर्ड के लिए मेरा एड शो मत कीजिएगा। सेम आप एक कंप्यूटर का ये साइन डाल सकते हैं और बोल सकते हैं Amazon को ये कंप्यूटर का प्रोडक्ट लिस्टिंग में मेरा एड शो ही मत करो, ठीक है। तो दूसरा आ जाता है यहाँ पे automatic sponsor ads, same automatic है लेकिन इसका जो है ये लो बिड कैंपेन्स है, मतलब इसमें बिड हम लोग बहुत लो रखते हैं। इसका देखिए यहाँ पे पर्पस क्या है, to achieve low ACoS with low CPC. यहाँ पे हम लोगों को ACoS advertising cost of sale come achieve करना है और सीपीसी कॉस्ट पर क्लिक कम अचीव करना है, इसीलिए लो बिड हम लोग रन करेंगे, ठीक है। इसका जो टारगेट है वो low ACoS with low CPC, ये हम लोग का टारगेट है। दूसरा यहाँ पे आ जाता है, देखिए दूसरा जो कैटेगरी है, दूसरा जो कैटेगरी ऑफ कैंपेन्स है वो है रैंकिंग कैंपेन्स। रैंकिंग कैंपेन्स क्या होता है, रैंकिंग कैंपेन्स में हम लोग जो इनिशियल प्राइमरी कीवर्ड्स होता है उसके ऊपर रैंक करने की कोशिश करते हैं। मतलब जब कोई कस्टमर सर्च करता है तो हम लोगों का प्रोडक्ट शो होता है। उसके लिए देखिए यहाँ पे आइटम मतलब प्रोडक्ट का नाम, यहाँ पे स्पॉन्सर्ड प्रोडक्ट्स एड्स, यहाँ पे प्राइमरी कीवर्ड, जिस कीवर्ड के ऊपर हम लोग रैंक करना चाहते हैं उसके स्पेसिफिक एक सेपरेट कैंपेन हम लोग रन करेंगे।
सेपरेट कैंपेन मतलब एक कैंपेन में सिर्फ एक ही कीवर्ड रहेगा। इसका पर्पस एक ही है, रैंक करना, ठीक है। और इसका टारगेट क्या है, टॉप 15 पोजीशन में आना, मतलब फर्स्ट पेज में ऑब्वियसली हम लोग को आना है, ठीक है। और यहाँ पे जो कीवर्ड्स मिलेगा वो कहाँ से मिलेगा, जो आपने रिसर्च किया, चाहे वो हीलियम टेन से हो, डेटा डाइव से हो, जो टूल्स है उसके ऊपर। मैट्रिक्स कैसे आप इवैल्यूएट करेंगे? मैट्रिक्स इवैल्यूएट करने के लिए आप कोई भी ट्रैकर यूज कर सकते हैं, जो ट्रैकर आपको बताएगा कि अभी आपका रैंक इस कीवर्ड के लिए कौन सा पोजीशन पे है, क्या वो थर्ड पोजीशन पे है, फोर्थ पोजीशन पे है, इलेवेंथ पोजीशन पे। वो एक ट्रैकर चाहिए जिसमें आप ये रैंक ट्रैक कर सके, ठीक है। अभी देखिए ये एग्जैक्ट में आएगा, दूसरा फ्रेज में आएगा, ब्रॉड में आएगा, ब्रॉड में। अभी ब्रॉड क्यों? क्योंकि जैसे मैंने बताया ब्रॉड मॉडिफायर बहुत अच्छा ऑप्शन है, इसलिए सेम टारगेट्स है, सेम टारगेट्स है और यहाँ पे पर्पस भी लगभग सेम ही है, कीवर्ड्स हम लोग को ढूंढना, ठीक है। अभी कन्वर्टिंग कीवर्ड्स, कन्वर्टिंग कीवर्ड्स या फिर ग्रेजुएशन कीवर्ड्स, मतलब ये ऐसे ऐसे कीवर्ड है जो हम लोगों को पिछले ऑटोमेटिक कैंपेन से मिला था। जो ऑटोमेटिक कैंपेन में जो कीवर्ड तीन से ज्यादा ऑर्डर दिया था वो कीवर्ड को हम लोगों ने निकाल लिया था। वो कीवर्ड को लेके अभी हम लोग ये क्रिएट करेंगे कन्वर्टिंग कीवर्ड्स वाला कैंपेन्स। इसमें क्या होता है देखिए, आइटम मतलब प्रोडक्ट का नेम, स्पॉन्सर प्रोडक्ट्स एड मतलब एसपीए, कन्वर्टिंग सर्च टर्म, यहाँ पे जो सर्च टर्म है उसका नाम रहेगा और ब्रॉड मैच में जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए पर्पस क्या है, to increase number of orders on a particular keyword. यहाँ पे ज्यादातर हम लोग थोड़ा प्रॉफिटेबल होने का ट्राई करेंगे एंड इसीलिए हम लोग ब्रॉड में जा रहे हैं, क्योंकि generally broad and phrase profitable campaigns बहुत अच्छा रन होता है। यहाँ पे देखिए टारगेट क्या है, to increase number of orders and lower ACoS. ACoS कम करना है, ऑर्डर बढ़ाना है, ठीक है। इसमें कीवर्ड सोर्स कहाँ से आएगा, एसटीआर। एसटीआर मतलब जो सर्च टर्म रिपोर्ट जनरेट होता है ऑटोमेटिक कैंपेन परफॉर्मेंस होने के बाद या फिर ब्रॉड मैच फ्रेज मैच के बाद, वो सर्च टर्म रिपोर्ट आता है Amazon एडवर्टाइजिंग डैशबोर्ड पे एडवर्टाइजिंग रिपोर्ट सेक्शन में। वहां से आप सर्च टर्म रिपोर्ट डाउनलोड कर सकते हैं और इसको आप यूज कर सकते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं सर्च टर्म रिपोर्ट कैसे डाउनलोड करेंगे, कैसे प्रोसेस करेंगे, जो मैंने लास्ट आपको बताया था कि पूरा कोर्सेस है हम लोगों का, वहां पे एक कोर्स है फ्री कोर्स, ऑब्वियसली सब कोर्सेस हम लोग का फ्री है, किसी भी कोर्स के लिए आपको पे करने की जरूरत नहीं है। वहां पे एक कोर्स है क्लिक्स टू कन्वर्शन कोर्स, उसमें जाके ना आप देख सकते हैं clicks to conversion course basically Amazon ads का सब रिपोर्ट्स कोर्स रिपोर्ट्स के ऊपर बनाया गया है, कौन सा रिपोर्ट कब यूज करना है, कैसे यूज करना है, ठीक है। तो ऐसे देखिए हम लोगों ने ब्रॉड मैच के ऊपर रन किया, फ्रेज मैच पे, एग्जैक्ट मैच, क्योंकि हर एक का ना कॉस्ट पर एक्विजिशन अलग-अलग मिलेगा आपको। उसके बाद आपको डिसीजन के लिए बहुत ईजी होगा डिसीजन बनाने के लिए। और इसका फ्रीक्वेंसी देखिए दस दिन में आपको ऑप्टिमाइज करना है अगर ज्यादा स्पेंड हुआ। ग्रेजुएशन कैंपेन जैसे मैंने बताया, कन्वर्टिंग कैंपेन और ग्रेजुएशन कैंपेन लगभग सेम ही है, ठीक है। यहाँ पे भी आपका देखिए एग्जैक्ट फ्रेज एंड ब्रॉड में रन होगा। यहाँ पे यहाँ पे आपका जो मेन फोकस है उस कीवर्ड को यूज करना। देखिए graduate converting keywords from auto phrase and broad campaigns, ठीक है। यहाँ पे जो जो आपको कीवर्ड्स मिलेगा उसका मकसद यह है कि ताकि आप और कैंपेन्स क्रिएट कर सकें। यहाँ पे भी सेम पर्पस है जैसे लास्ट में था, क्योंकि ये दोनों लगभग सिमिलर ही है, ठीक है। यहाँ पे आपको ऑर्डर इंक्रीज करना है, एकॉस इंक्रीज करना है। अभी हम लोग थोड़ा अगर नीचे आएँगे डिफेंस कैंपेन जो बहुत इंपॉर्टेंट है, कि आप नोटिस करेंगे कोई भी अगर कीवर्ड आप सर्च करते हैं आपके ब्रांड के पास पास और प्रोडक्ट शो करता है। दूसरा कोई भी आपके प्रोडक्ट लिस्टिंग में जाएँगे, जैसे आप, आप देखेंगे नीचे और एड शो करता है प्रोडक्ट्स का, दूसरे कंपटीटर्स का, वो सब आप खुद अपना प्रोडक्ट शो करके कवर कर सकते हैं और प्रोटेक्ट कर सकते हैं अपने ब्रांड को। यहाँ पे देखिए आइटम मतलब product name, S P S sponsor product ads, तो ये हम लोग स्पॉन्सर्ड प्रोडक्ट एड यूज कर रहे हैं। ओन ब्रांड, ठीक है, यहाँ पे आपका ओन ब्रांड, यहाँ पे तो आप कुछ भी लिख सकते हैं, एग्जैक्ट मैच, ठीक है। ये पे, यहाँ पे कोई भी आपका एग्जैक्ट कीवर्ड सर्च करेगा तो आपको आना चाहिए। यहाँ पे देखिए to defend our branded keywords and our brand name, कौन सा कौन सा कीवर्ड यूज करेंगे, ब्रांडेड कीवर्ड्स, मतलब सोचिए आप वाटर बॉटल सेल करते हैं और आपका ब्रांड नेम है सोचिए बोल्ट, तो आपका कीवर्ड होगा Bolt water bottle, Bolt water bottle for kids, ये होगा आपका ब्रांडेड कीवर्ड्स। ब्रांड नेम मतलब बोल्ट, तो ये सब कीवर्ड्स आप एग्जैक्ट, एग्जैक्ट में यूज करेंगे। आपका जो पोजीशंस है, जो कीवर्ड का पोजीशन है, ऑर्गेनिक लिस्टिंग्स है, जो पेड एड्स का लिस्टिंग्स है, उसमें आपका लिस्टिंग ताकि शो हो। यहाँ पे मैट्रिक्स, यहाँ पे विजिबिलिटी इन टॉप स्पॉट्स, आपका मैट्रिक्स आपको बेसिकली चेक करना है ताकि आपको विजिबिलिटी मिले टॉप ऑफ द सर्च में, ठीक है। यहाँ पे दूसरा आता है, देखिए item SP ultra low bid broad match campaign. ये जो अल्ट्रा लो बिड कैंपेन्स है यहाँ पे, ये चार, यहाँ पे हम लोग का जो मेन फोकस है, हम लोग को ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिटेबल एकॉस लेके आना है, ठीक है। इसलिए आप अब बिड एकदम लो रखेंगे, सिमिलर टू जैसे हम लोगों ने ऑटो में क्रिएट किया था। यहाँ पे एकॉस आपका 25% से कम होना चाहिए आपका टारगेट, ठीक है। यहाँ पे देखिए manual sponsored ads, A S I targeting, जैसे मैंने बताया जो होता है आपका, आ, प्रोडक्ट टारगेटिंग, ठीक है। दूसरा आप सिमिलर काइंड ऑफ थिंग आप क्रिएट करेंगे स्पॉन्सर ब्रांड्स, स्पॉन्सर डिस्प्ले में, क्योंकि स्पॉन्सर डिस्प्ले में भी आपका प्रोडक्ट टारगेटिंग आता है, स्पॉन्सर ब्रांड्स में भी आपको पता है कीवर्ड टारगेटिंग, प्रोडक्ट टारगेटिंग आता है। तो ये SOP का शीट का लिंक अगर आपको चाहिए, आप, मैं इसको अटैच कर दूँगा डिस्क्रिप्शन में, या फिर आप डायरेक्ट जा सकते हैं और नीचे कमेंट कर सकते हैं Amazon ads, और मैं ये आपका कमेंट में रिप्लाई कर दूँगा ये वाला शीट का लिंक। तो, अ, वर्कशॉप में इतना ही था। आई होप ये आप लोगों को बहुत पसंद आया है। आप लोगों को कोई भी क्वेश्चन रहेगा तो आप ऑब्वियसली कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं मेक श्योर करूँगा उसका आंसर दूँ। दूसरा, आप लोग कोई भी, अ, प्रीमियम कोर्सेज, क्योंकि हम लोग का सब फ्री है, आप कोई भी कोर्स जाके अपना वेबसाइट में जाके चेकआउट कर सकते हैं और ले सकते हैं, सब कुछ बिल्कुल फ्री है ऑब्वियसली।
सो आई होप आपको Amazon के बारे में काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। सैमी ने आई थिंक बहुत अच्छे से समझाया स्टेप बाय स्टेप Amazon के सेलर के पार्ट के बारे में सब कुछ। एंड uh, अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव एंड वैल्यूएबल लगे तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसी और रेगुलर ई कॉमर्स वीडियोस लेने के लिए। एंड कमेंट में ज़रूर बताना आपको क्या चीज़ अच्छी लगी, uh, क्या आपने नया सीखा आज Amazon के बारे में। तो इसी के साथ इस वीडियो को हम यहीं पर ख़त्म करते हैं एंड मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then take care and bye.